Madhya Pradesh के संदर्भ में पिछले 20 साल में किसान छः गुना कर्जदार हो गया। ढोल बजता बहुत है, आवाज़ बहुत करता है, पर अंदर पोला होता है। तो ये शिवराज के ढोल का पोल है।
एट्टी परसेंट ट्राइबल अभी भी एट्थ क्लास के बाद ड्रॉप आउट हो जाते हैं। सरकार आदिवासियों को हमेशा नक्सल से जोड़ के देती है।
मैं भी चाहूँगा देश के प्रधानमंत्री राहुल जी बने। बिना मेहनत से कुछ नहीं होता है। rahul gandhi जी ने जब तीन साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर की पदयात्रा की तो एक congress जनों में संदेश गया है कि आपको घर में बैठ के काम नहीं कर सकते हो, आप बदलाव नहीं ला सकते हो।
आज भी आदिवासियों की आवाज़ Madhya Pradesh में दबाई जा रही है। आज भी आदिवासी बेटियों के साथ बर्बरता बरती जा रही है।
कर्नाटक में से यात्रा निकली थी, वहाँ चुनाव जीती है congress पार्टी। Madhya Pradesh में से यात्रा निकली थी, Telangana में से congress की यात्रा निकली थी। ये दोनों राज्यों के चुनाव का डिसीजन बताएगा आपको कि यात्रा की सफलता आम पब्लिक में थी या वर्कर में थी।
जो आरएसएस बीजेपी से जुड़े हुए उन्हीं लोगों को पेशा समन्वयक पिछले दरवाजे से भर्ती कर दी। हमने विधानसभा में आवाज़ उठाई लेकिन सरकार ने नहीं सुनी। अभी हाल ही में पटवारी भर्ती में एक बड़ा भर्ती घोटाला हुआ, एक ही कॉलेज से दस लोगों को सिलेक्ट कर लिया।
जिनने पाँच ट्रिलियन डॉलर की बात की थी, उनने तो एक सौ पचपन लाख करोड़ के कर्जे में देश को ला दिया।
shivraj singh chouhan सरकार की कथनी और करनी में एक बड़ा अंतर रहा है।
Kamal Nath जी ने जिस देश विदेश में जिस तरीके की जीनियस तरीके से अपने मंत्रालय चलाए, शिवराज जी का कोई मुकाबला नहीं है। कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली।
Namaste, Jai Hind. Welcome to another edition of ANI Podcast with Smita Prakash. This episode is being filmed in Bhopal, the capital of the state of Madhya Pradesh, which goes to polls this year, just a few months before the 2024 general elections. This episode has two guests. The first one is a two-time MLA, Jitu Patwari, who gained popularity during the farmer agitation in Malwa region in 2017. He was the one who rode Rahul Gandhi on a bike, defying a ban imposed by the state government on the entry of politicians in Mandsaur, where six farmers were killed in an alleged police firing. Jitu Patwari is an MLA from Rau Assembly constituency in Indore since 2013. He was the cabinet minister for higher education, sports and youth affairs of Madhya Pradesh after Congress formed the government in 2018. That government lasted just 18 months. My second guest today is Dr. Hiralal Alawa, a tribal leader and founder and national convener of the Jai Adivasi Yuva Shakti, JAYS, JAYS. He's a tribal rights advocate and represents the Manawar constituency in Madhya Pradesh Legislative Assembly. There are 46 tribes in Madhya Pradesh. The population of scheduled tribes is 21% of the population. But let's begin with Jitu Patwari. Jitu ji, podcast में आने के लिए धन्यवाद। यूथ लीडर के नाते आप भारत के लिए आपका, आपके क्या गोल्स हैं, Madhya Pradesh आपके प्रदेश के लिए क्या गोल्स हैं, आप राजनीति में क्यों आए और क्या इरादा क्या है आपका?
नहीं, पॉलिटिक्स में पहले तो धन्यवाद, आप इतने बड़े जर्नलिस्ट के सामने मैं पहली बार ANI पे इंटरव्यू दे रहा हूँ, इसके लिए मेरे में बड़ी जिज्ञासा है।
जहाँ तक पॉलिटिक्स में ये एक मतलब अल्टीमेटली मेरी हॉबी है, शौक है। तो ये कैसे आया, ये एक अलग अपने आप ही आने का एक तरह से ये जर्नी अपने आप लेके यहाँ तक आ गई। पर चूँकि मैं किसान परिवेश से आता हूँ तो ये एक अंतर मन में ये भाव बना रहता है कि हमें एग्रीकल्चर के लिए कुछ करना चाहिए, इनके जीवन स्तर के उठाने के लिए कुछ करना चाहिए और अल्टीमेटली हम अच्छे इंसान रहें और उसके साथ पब्लिक की सेवा करें, दुआएं लें। ये भावना हमेशा अंतर मन में बनी रहती। पद क्या मिलेगा, क्या हमें प्रभाव मिलेगा, ये तो अब जस अब जस प्रभु के हाथ, ये हमारी कहावत रहती है हिंदू धर्म के हिसाब से। पर यह है कि एक अच्छा इंसान एक अच्छी दुआओं के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए कुछ करूं, किसानों के लिए कुछ करूं, ये भावना अंतर मन में बनी रहती है और यही मेरी अभी तक की पॉलिटिक्स की यात्रा का सार है।
फार्मर्स एजिटेशन को लेकर आप आप काफ़ी सक्रिय रहे हैं उसमें, तो आ, कुछ बताएंगे कि Madhya Pradesh में आ, क्या दिक्कतें आती हैं किसानों को?
पूरे देश में एक जैसी ही दिक्कतें हैं किसानों को। आप देखो कि एक चतुर्थ श्रेणी का कर्मचारी होता है या एक छोटा जो व्यापार व्यवसाय करने वाला व्यक्ति होता है या छोटी इंडस्ट्री वाला होता है और एक बड़ा किसान होता है, अगर उनके जीवन स्तर को आप माइन्यूटली वॉच करेंगे तो किसान का दयनीय होता है। ये सालों से चली हुई प्रक्रिया है। राजनीतिक दल, किसी भी दल की बात है ये, हम अच्छी बातें करते हैं पर अल्टीमेटली उसके जीवन में बदलाव नहीं होता है। तो Madhya Pradesh के संदर्भ में पिछले बीस साल में किसान छः गुना कर्जदार हो गया, जबकि यहाँ कृषि कर्मण्य अवार्ड मिलते रहे पर किसान के जीवन पर उसका असर नहीं हुआ। शिवराज जी ने यहाँ एक आज से दस साल पहले एक भाव दिए कि मैं किसान की आय दुगनी करूँगा। आज अट्ठाईस रुपये रोज़ कमाता है यहाँ का किसान, सत्ताईस रुपये रोज़ कमाता है। तो मैं मानता हूँ कि किसान के बच्चे, किसान परिवार, जो छोटे रकबे वाला किसान मजदूर से ज़्यादा दयनीय है। और एक रकबा जिसको हम मिडिल क्लास का कहते हैं वो केवल अपना पेट भरता है। एक किसान जो बड़ा किसान बोलते हैं उसको सारी सुविधाएं मिल सकती है, उसको हम अच्छे से देख सकते हैं कि वो आम आदमी जैसा जीवन जी जी सकता है। पर अल्टीमेटली किसान दिन पे दिन, दिन पे दिन, दिन पे दिन Madhya Pradesh में माइनस जाता जा रहा है। लागत, जो बात डबल इनकम की हुई थी आज दस साल पहले और आज में सीधी जो लागत है वो दस गुने हो गई, किसी किसी चीज़ में पचास गुने हो गई, किसी किसी चीज़ में सौ गुने हो गई। जो यूरिया की का एक पैकेट हमें ढाई सौ रुपये मिलता था, आज वो हज़ार रुपये मिलता है। जो एन पी के या जो भी खाद आता है, बीज आता है, जो एग्रीकल्चर में जो दवाइयाँ लगती है, जो उसका सिंचाई के संसाधन लगते हैं, बिजली लगती है, डीजल लगता है, तो लागत दस गुना हुई। और इनकम, जब उन्होंने कहा था कि मैं डबल इनकम करूँगा, तब सत्रह सौ रुपये गेहूं का भाव था, आज बाईस सौ, इक्कीस सौ, पच्चीस रुपये गेहूं का भाव है। धान के भाव भी प्रिपरेशन दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये में ही बढ़ा है। वेजिटेबल अब टमाटर का भाव बढ़ा तो पूरी दुनिया में हाहाकार है, पूरे देश में उसकी बातें हैं। पर टमाटर साल में पांच बार फेंकने पड़ते हैं, तब न मीडिया बताता है न कोई लोगों के मुंह से ये निकल पाता है कि तो अल्टीमेटली किसान की सिक्योरिटी नहीं है, और Madhya Pradesh में तो है ही नहीं।
तो अगर आपकी सरकार आती है तो आप पहले तो जब इलेक्शंस आएंगे तो आप what will be your promises कि आप कर्जा माफ़ करेंगे, किसानों के लिए कर्जा माफ़ करेंगे, पावर फ्री देंगे। ये हर इलेक्शन में ये कहा जाता है, किसानों के लिए फलां चीज़ करेंगे, ढिमकाना चीज़ करेंगे। जो भी सरकार आती है करती तो कुछ नहीं है फिर।
नहीं, बीस साल से तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, डेढ़ साल के लिए हम आए।
हम्म आपकी आई सरकार बीच में आपने किया उस वक्त?
हाँ, डेढ़ साल, डेढ़ साल हाँ किया, किसानों का सत्ताईस लाख किसानों का कर्जा माफ़ हुआ, तो वो विधानसभा के प्रश्न के उत्तर में सरकार ने उसका डिलीवर किया, उत्तर दिया है।
हम्म अगर किसान इतने नाखुश थे तो फिर बार बार शिवराज जी की सरकार को क्यों वोट देते हैं फिर?
तो देश में नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार बनती है तो क्या उन मुद्दों पे तो बनी नहीं जो 2014 में वो बोल रहे थे।
हम्म
फिर अगला चुनाव आया वो तो शहादत पे बनी, सैनिकों का की का के साथ ब्लास्ट हुआ उस पर बनी। हर चुनाव के मुद्दा, चुनाव जीतना और किसानों के जीवन स्तर में अंतर आना, ये दो अलग अलग बातें हैं।
हम्म
चुनाव जीतना और किसानों के लिए कुछ कर गुजरना, ये अलग अलग है। अब जैसे शिवराज जी कहते हैं हम जीरो परसेंट ब्याज पे किसानों को ऋण देते हैं, अल्टीमेटली ऋण लेना क्यों पड़ता है बीस साल में किसान को? ये हालात क्यों हुई कि बीस साल बाद भी एक मुख्यमंत्री कितना बड़ा पीरियड होता है ये ये छोटा मोटा पीरियड तो होता नहीं है।
जी।
बीस साल में अगर किसान कर्जदार, और जो एवरेज कर्जा था वो था तीस हजार रुपया, वो चला गया सत्तर हजार रुपया, एक लाख रुपया, सवा लाख रुपया एवरेज किसान पे कर्जा है। तो फिर ये ऋण लेने की नौबत क्यों आई?
हम्म हम्म
सबसे बड़ा सवाल तो ये है, रकबा क्यों घटा, किसानों की संख्या खेती से क्यों घटी, नए बच्चे किसान के बेटे खेती क्यों नहीं करना चाहते हैं और ये कम हो रहे हैं, ये आंकड़े हैं। तो
ये कोई स्पेसिफिक Madhya Pradesh के लिए है कि आप देश भर की बात कर रहे हैं?
नहीं, ये देश भर में किसानों के हालात गड़बड़ है, पर चूंकि Madhya Pradesh एक ऐसा कृषि प्रधान प्रदेश है जहाँ की ज़मीन उपजाऊ है, यहाँ जो प्राकृतिक संसाधन है किसान हितैषी है, यहाँ का जो मानसिकता है कि यहाँ के किसान थोड़े डेवलप माइंड के दुनिया भर में अपनी प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, इस तरह के हैं, उसके बाद भी ये हालात है। मतलब किसान खुद अपनी तरक्की करना चाहता है, उसके बाद भी वो कर्जदार होता जा रहा है। मैंने जैसे पहले कहा कि उसकी सिक्योरिटी नहीं है, अल्टीमेटली कोई मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं है, इसीलिए एक साथ नहीं कर सकती है सरकार। तो कुछ चीज़ों में करने लगे, गेहूं में करने लगे, अनाज में करने लगे, ज्वार में करने लगे, मक्का में करने लगे, धान में करने लगे। अब छब्बीस साढ़े छब्बीस सौ रुपये Chhatisgarh में देते हैं, किसान खुश हैं, इनकम बढ़ी है। और वो congress की सरकार इसलिए नहीं कह रहा हूँ मैं, मैंने जैसा जर्नलिस्ट जाके अपना पता लगाता ऐसे खुद गया गांव में और पता लगाने की कोशिश की, तो उस इनकम से जो धान से उस किसान की होती है खुश होने लगा। इसी से मेरा हमारा आइडिया बना ये कि किसान की को अनाज की कीमत तीन हज़ार रुपये कुंटल आज अति आवश्यक है, देना चाहिए।
तो आपकी सरकार अगर आती है तो आप क्या करेंगे किसानों के लिए?
नहीं, मैं बा-, ये बात क्लियर कई बार कर चुका हूँ। आज शिवराज जी हमारे मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री प्रदेश के हैं। वो बार बार कहते हैं किसान मेरा भगवान है, मैं किसान का पुत्र हूँ। मैं इस भाव को उनकी, उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ इस वाक्य के लिए, पर अल्टीमेटली वर्क दूसरा करते हैं, काम दूसरे तरीके से करते हैं। किसान के लिए वो उतना जितना बोलते हैं, जैसा एक ढोल बजता बहुत है, आवाज़ बहुत करता है, पर अंदर पोला होता है। तो ये शिवराज के ढोल का पोल है, किसान के लिए कुछ नहीं किया उन्होंने।
तो आप क्या करेंगे?
नहीं, अभी कमलनाथ जी ने बहुत सी चीज़ें अनाउंस की। इससे पहले जब हमारी सरकार आई थी तो हमारा मुख्य एजेंडा था किसानों का कर्ज माफ़ी का, और उसका सहयोग भी हमें मिला कि हमारी सरकार बनने में।
हम्म।
अभी हमने जिस तरीके से आप ही ने कहा कि पावर के लिए हमने थोड़ी सब्सिडी देने की बात कही है पाँच हार्स पावर तक के, हमने किसानों के लिए क्या करना है पाँच पॉइंट प्रोग्राम दिए हैं, जिसमें उनका ऋण माफ़ करना है, उनका, उनके लिए जो अदायगी है, जैसे अल्टीमेटली उनकी फसलें ख़राब होती है तो जो भाव बनते हैं, इंश्योरेंस वगैरह, उस पर जो बात होती है वो उसको लेके उन्होंने बात की।
हम्म। हम्म। इंश्योरेंस वगैरह। जी। पिछली बार जब आपकी सरकार आई थी, वो जो 18 महीने वाली सरकार थी, तब आपने कुछ 600-700, अ, वायदे किए थे और शिवराज जी का हमने इंटरव्यू किया और वो कह रहे हैं कि कोई भी वायदे उनमें से पूरे नहीं हुए।
नहीं, शिवराज जी के इक्कीस हज़ार जैसे वो कह रहे हैं, हम सुन रहे हैं, आप सुन रहे हो, वो बोलते हैं ढोल बोलते बहुत हैं, पर उनने इक्कीस हज़ार घोषणाएं उनकी रजिस्टर्ड झूठी है।
हम्म।
हम मेरे प्रश्न के उत्तर में हमने कहा कि शिवराज जी ने कितनी घोषणाएं की, एक बार पूछा, दो बार पूछा, चार बार, दस बार पूछा, मैंने खुद ने उनके ही विभाग का उत्तर था जिस पर सिग-, उनको सिग्नेचर करने थे, वो रजिस्टर्ड झूठे हैं इस मामले में। तो सारी बात वो जो बोलते हैं वो सही नहीं बोलते हैं। ये मैं कोई छोटे और ओछेपन से नहीं बात कर रहा हूँ, ये, ये लिखित जवाब है कि इक्कीस हजार घोषणाएं शिवराज जी ने जो की वो, वो नहीं कर पाए, ये ना उन्होंने लिख के झूठ बोला। आज तक मिला आपको कोई ऐसा जिसने लिख कर झूठ बोला? हमारे शिवराज जी ने ऐसा किया है। अब वो कहते हैं कि ये योजनाएं बंद कर दी। एक फिर मैं आपके माध्यम से उनसे अनुरोध करता हूँ, वो मुख्यमंत्री हैं, एक योजना बंद करना लिखित में कोई आर्डर या कोई निर्देश या कोई बंद करने की प्रोसेस की हो और वो ला दे तो मैं उनका मुरीद हो जाऊं।
आपके, अ, पार्टी से चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट कौन बनेगा, सब ये जानना चाहते हैं, क्योंकि Madhya Pradesh, अ, बीजेपी यूनिट तो साफ है, वो कहते हर बारी it is shivraj chouhan, कोई बदल, बदलता नहीं है। और फिर अगर इस बारी अगर उनका चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट बदलता है, अ, क्योंकि 18 साल से एक ही चीफ मिनिस्टर हैं, तो बात भी चल रही है कि बीजेपी जो है अगर जीतती है तो शायद चीफ मिनिस्टर बदल दे। आपकी तरफ से आपकी पार्टी का कौन होगा chief minister candidate?
Kamal Nath.
Kamal Nath ji. Digvijay Singh?
कमलनाथ जी
तय है ये।
खुद दिग्विजय सिंह कह चुके हैं कि कमलनाथ जी चीफ मिनिस्टर के कैंडिडेट होंगे, तो कोई जगह नहीं बचती है।
हम्म। जी, आप यूथ लीडर हैं, आपको नहीं लगता कि जिस तरह आपने कहा कि शिवराज जी जो हैं वो, you know, he, he doesn't fulfil his promises, शायद लोग ऊब गए हों उनसे, तो कमलनाथ जी से नहीं, इतनी बारी चीफ मिनिस्टर ऑलरेडी बन चुके हैं, कोई नया फेस नहीं है?
नहीं, कमलनाथ जी तो वन टाइम बने डेढ़ साल के लिए, और शिवराज जी में और कमलनाथ के विज़न में बहुत अंतर है।
हम्म। हम्म।
कमलनाथ ऐसे विजनरी लीडर हैं जो नरेंद्र मोदी जी से ज़्यादा अनुभव रखते हैं।
हम्म।
उनकी जो पॉलिटिकल जर्नी है और नरेंद्र मोदी जी की जो पॉलिटिकल जर्नी है सत्ता में सरकार चलाने की, सीधे तीन गुना है।
हम्म।
और कमलनाथ जी ने जिस देश विदेश में जिस तरीके की जीनियस तरीके से अपने मंत्रालय चलाए, शिवराज जी का कोई मुकाबला नहीं है। सरकार में नंबर संख्या मुख्यमंत्री बनाती है, पर मुख्यमंत्री बनने के बाद डिलीवरी का पार्ट तो खुद के व्यक्तित्व का होता है। कमलनाथ जी और शिवराज जी में बहुत बड़ा अंतर है। कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली। तो कमलनाथ मुख्यमंत्री बनेंगे, ये वरदान रहेगा Madhya Pradesh के लिए।
हम्म। अ, आपके कुछ बयान ऐसे हैं जो कंट्रोवर्सी में आए हैं। एक मैं आपको बता देती हूँ, वो ये जो गवर्नर्स एड्रेस जो हुआ था बजट सेशन 2022 में, आप, अ, LOP and PCC chief Kamal Nath distanced himself from the boycott call, saying that he would not go against the established traditions of the assembly. आपकी जो डिमांड थी party line, this is just for viewers who don't know about this, Jitu Patwari जो हैं, he makes a number of comments whether on social media or otherwise, which gets him into trouble, but then he persists on it. So as a youth leader, I guess he's got energy, so he keeps doing this. So I'm gonna ask him about these comments of his. एक तो ये था आपका जो आपने बॉयकॉट कॉल दिया था गवर्नर, अ, के एड्रेस के बारे में, वो आपकी पार्टी भी आपके, आपसे सहमत नहीं थी उस वक्त।
नहीं, बात बिल्कुल सही है। कोई भी राजनीतिक दल है उसके साथ अगर किसी के इंडिविजुअल कोई विचार होते हैं तो उसको अनुशासन में रह के पार्टी के साथ खड़ा होना चाहिए, अगर आप उस दल में हैं तो।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो चूँकि मैंने गवर्नर के अगेंस्ट जिस तरीके से जो भावना व्यक्त की थी वो राइट थी, और ये प्रिविलेज हर विधायक का अपना भी होता है।
हम्म, हम्म,
पर चूँकि हमारे लीडर ने ये कहा कि ये इस तरीके से नहीं होना, मैंने तभी एक्सेप्ट कर लिया था, पर मैंने काम कोई गलत नहीं किया था, काम सही किया था।
हम्म। पीएम, पीएम मोदी के ऊपर भी आपने, अ, आपत्तिजनक ट्वीट किया था, उसके ऊपर भी आपके ऊपर एफआईआर था, जो आपने जो किया था ना, एक फोटो डाला था in which he was, PM जो है वो भूमि पूजन कर रहे थे राम टेम्पल में, आपने कहा था कि आपने वो फोटो डाला था कि damages and hurts the sentiment,
क्या ट्वीट था बता, क्या? no, जब मैंने जो ट्वीट किया था और जो ट्वीट में अगर मेरे से तीन बार कोई चूक हुई तो, तो मैंने उसी वक्त उसको सुधारा था और एक्सेप्ट किया था।
हम्म, डिलीट किया था। हम्म,
मैं कभी भी उन लोगों में से अहंकार नहीं कि हमने जो बोल दिया। पीएम मोदी हमारे विरोध विचार के हैं, हमारे दुश्मन नहीं हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं।
हम्म, हम्म,
तो देश का प्रधानमंत्री का सम्मान रखना इस देश के हर नागरिक का दायित्व है। मैं उस भाव को कभी नहीं भूलता हूँ। पर चूंकि मैं विपक्ष में हूँ तो इस दायित्व को कि उनकी कमियां बताना हम सबकी दायित्व, लोकतंत्र का, इस देश की मर्यादा का, इस देश के प्रति देशभक्ति का भाव होता है। सरकार की कमियां बताना, व्यक्ति की कमियां बताना। तो ये मैं मानता हूँ कि ये मैंने जो किया था, अगर कोई चूक हुई तो उसको करेक्ट किया था, पर चूक एथिकली नहीं थी।
हम्म।
चूक उसको ऐसा नहीं कह सकते हैं आप कि मैंने जो मैंने जो उनसे सवाल खड़े किए थे वो गलत नहीं थे, वो फोटो गलत लगा था, इस पर मेरे पे एफआईआर हुई थी, ऊपर के विचार नहीं बदले थे मैंने, बस तो I am agree, मैंने तभी सॉरी किया था, उसमें कोई नो डाउट
हम्म। नहीं, फोटो के बारे में ही बोलिए। हाँ। हम्म। हाँ। ठीक है। अ, भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आ, आप काफ़ी सक्रिय थे, फोटो भी चली थी, वीडियो भी चला था, आप rahul gandhi को लेके मोटर बाइक पे चल पड़े थे। अ, भारत जोड़ो यात्रा में जो आपका एक्सपीरियंस है उसके बारे में बताइए।
नहीं। भारत जोड़ो यात्रा इस देश ने जिस सफलता से उसको आत्मसात किया, ये क्या मैसेज था?
हम्म।
ये मैसेज था कि जो प्राचीन भारत की अपनी सभ्यता है, परंपराएं हैं, जो प्यार मोहब्बत प्रेम भाईचारा, जो मोटिव था उस यात्रा का, उसको लोगों ने हाथों हाथ लिया था।
हम्म।
मैं मानता हूँ कि एक व्यक्ति जो पैदल चले वो अपनी जगह सराहनीय कार्य है, पर उससे बड़ा सराहनीय कार्य ये है कि जो भगवान राम, भगवान कृष्ण ने जो हजारों हजार साल पहले से हमें निर्देश दिए, एक संदेश दिया कि प्रेम का देश है ये, नफरत से दूर रहो।
हम्म।
तो जो राहुल जी ने कहा कि इस नफरत के बाज़ार में प्यार मोहब्बत की दुकान खोलनी है, तो मैं मानता हूँ कि उसको एक्सेप्ट किया और बहुत लोग अपने आप आए। इंदौर शहर पूरा भरा पड़ा था। हमने कोशिश की थी अपने कार्यकर्ताओं को, लोगों को, उससे सौ गुना ज़्यादा भीड़ थी। तो इसका लॉजिक ये था कि लोग अपने आप भी इस बात को जीना चाहते थे, अपने आप भी राहुल जी के इस प्रयास का सराहना कर रहे थे। एक कहाँ, एक तो ये था, और फिर दूसरा, बिना मेहनत से कुछ नहीं होता है। rahul gandhi जी ने जब तीन साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर की पदयात्रा की तो एक congress जनों में संदेश गया है कि आपको घर में बैठ के काम नहीं कर सकते हो, आप बदलाव नहीं ला सकते हो। लोकतंत्र में सत्ता में रह के ही हम सेवा करेंगे, ये भी नहीं हो सकता है। विपक्ष में रह के भी देश की सेवा क्या होती है, वो एक संदेश वर्कर में गया। और सबसे बड़ी बात, मुद्दों को उठाया कैसे जा सकता है। सरकार का एक मोटिव होता है मीडिया को कंट्रोल करने का। हमारी बातें उतनी या विपक्ष की बातें उतने सही तरीके से नहीं जाती, ये परसेप्शन आम पब्लिक में है। पहले नेताओं में था, पहले जर्नलिज्म में भी था, पर अब घर घर ये बात चली गई। जब rahul gandhi पैदल पैदल चलते हुए वो बात कहने लगे तो सोशल मीडिया से वो बात घर घर जाने लगी। फिर मीडिया कुछ अलग बोलता था और सोशल मीडिया कुछ अलग बोलता था। तो ये एक बड़ा एक्सपीरियंस हम लोगों को भी दिखा और हमने फिर उस तरीके से अपने आप को ढालना चालू किया कि हमारी
पर रोज तो स- मीडिया में चल रहा था, मतलब सुबह से लेके शाम तक।
नहीं चल रहा था, पर चल क्या रहा था राहुल जी?
हम्म। कि राहुल जी निकल पड़े हैं सुबह सुबह।
हाँ, बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
इसके साथ ये चलता था, कोई कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई, आज ये बोल दिया, आज वो बोल दिया। मतलब राहुल जी को 80% मीडिया ने कवर इसलिए भी किया कि वो उसमें से हम नेगेटिव क्या निकालें और पब्लिक में क्या परोसें।
पर बोलते भी तो हैं वो।
उनकी पॉजिटिव चीज़ को भी नकारात्मक दृष्टि से कैसे लाके पब्लिक में क्या परोसें। मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा, सारी मीडिया नहीं, पर एक बहुत बड़ा हिस्सा इसलिए भी सक्रिय था, उसको भी धन्यवाद। अच्छा है अगर मीडिया अगर मेरे में कोई कमी देखती है, हमारे में कोई कमी देखती है और कमी को उजागर करती है, तो वो हमें सीख देती है कि सुधरो, हम सुधर भी ये वो, वो हमारे लिए उनने क्या सोचा, हमने क्या।
और अगर मीडिया मीडिया इग्नोर करे ये तो बहुत ख़राब बात होती है ना। तो चाहे गुड न्यूज़ या बैड न्यूज़, न्यूज़ में होना चाहिए ना।
नहीं, कई बार आप लोग इग्नोर भी करते हैं, उसके भी सवाल हैं हमारे पास, पर ये हाँ।
अच्छा।
ये चूँकि बातें उसकी नहीं है, मैं मीडिया के अगेंस्ट नहीं जाना चाहता।
हम्म। हम्म, नहीं, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे।
मीडिया अल्टी अल्टीमेटली मीडिया का जो दायित्व है, मुझसे बेहतर आप पूरी मीडिया जो संस्थान चलाते हैं वो समझते हैं।
हम्म।
अब मैं उनको सीख दूं, ये एक तरह से बहुत बहुत छोटा मन है।
हम्म। नहीं, आप मीडिया पैनल में रह चुके हैं ना, इसलिए मैं पूछ रही हूँ।
यस, तो सेकंड सेकंड बात यह है कि मैं मतलब एक भावा भावनात्मक बात है कि rahul gandhi के इतने बड़े डिसीजन को, इतनी बड़ी पद यात्रा को देश में शंकराचार्य सबसे पहले कश्मीर से कन्याकुमारी तक पद यात्रा में चले थे।
हम्म। हम्म।
उसी दौर में जब कुछ संसाधन ही थे, पैदल ही चलना पड़ता था, घोड़े से चलना पड़ता था, बैलगाड़ी से चलना पड़ता था, और कोई संसाधन प्राकृतिक दिखते थे। सब संसाधनों के बाद इधर से एक हिस्से से दूसरे हिस्से देश के जाने वाला पहला शख्स है। और बात वही थी जो शंकराचार्य ने कही थी। उन्होंने कहा था कि आ, मानवता की रक्षा करना है, और उन्होंने एक संदेश दिया था जो हम आज भी आत्मसात करते हैं, आम जनता करती है। इनने कहा कि नफरत घटाना है, प्रेम को बढ़ाना है। मैं उनसे तुलना नहीं कर रहा हूँ, पर ये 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 मैसेज है कि देश को आज हमारा भारतवर्ष इसी तरीके का है जिसमें लाभ और हानि, सत्ता में बैठना और विपक्ष में रहना एक ये अलग कहानी है, पर देश में सुख शांति समृद्धि से सबको रहना ये एक अलग कहानी।
हाँ, वही मैं पूछने वाली थी।
तो उसके लिए इस तरह के मोटिवेशन वर्किंग प्रोग्राम अगर उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा की तो मीडिया को उसकी सराहना करनी थी, उतनी मिली नहीं थी उस शुरुआती दौर में, आखिरी में मिली, ज़रूर मिली, हंड्रेड परसेंट मिली।
अ, इसमें ऐसे नहीं लगता कि सबसे ज़्यादा अ, अहम बात थी congress के जो वर्कर्स हैं उनको घर से बाहर लाना। जैसे आपने कहा कि विपक्ष में बैठकर भी कुछ किया जा सकता है, अवेयरनेस लाना और उनको एकजुट करना, मतलब समथिंग वाज बीइंग डन। नहीं तो rahul gandhi के लिए सिर्फ ये कहा जाता था कि वो कुछ कर नहीं रहे हैं, वो दिख नहीं रहे हैं, वो छुट्टियां लेते हैं, बाहर नहीं आते, बोलते नहीं हैं। तो यहाँ पर ही वॉज वॉकिंग, रोज़ सुबह कुछ ना कुछ खबर तो आ रही थी ना rahul gandhi की, तो at least the media felt कि शुरुआत से ही, मतलब फ्रॉम केरला, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, तब तक इट पिक्ड अप मोमेंटम कि हाँ भारत जोड़ो में कुछ हो रहा है, मतलब कुछ ना कुछ हो रहा है। और ऊपर Madhya Pradesh आते आते इट बिकेम क्वाइट साउंड। लेकिन शिवराज जी कह रहे थे कि ज़्यादातर ये congress के लोग थे, आम जनता जो थी वो जो आ रहे थे वो देख रहे थे कि हाँ भीड़ आ रही है, देख रहे थे। अ, तो आम जनता में इतना इम्पैक्ट नहीं हुआ जितना कि congress के लोगों में था।
खैर शिवराज जी ये तो कहेंगे नहीं कि राहुल जी के साथ जनता आ रही है, ये उनका दायित्व है जो उनने कहा।
हम्म। हम्म।
पर कर्नाटक में से यात्रा निकली थी, वहाँ चुनाव जीती है congress पार्टी। Madhya Pradesh में से यात्रा निकली थी, Telangana में से congress की यात्रा निकली थी। ये दोनों राज्यों के चुनाव का डिसीजन बताएगा आपको कि यात्रा की सफलता आम पब्लिक में थी या वर्कर में थी। मैं ये ईगो और अहंकार से नहीं कहना चाहता, पर यात्रा कोई राजनीतिक उद्देश्य से थी नहीं।
हम्म।
यात्रा पब्लिक परसेप्शन से थी, पब्लिक में मैसेज से थी, पब्लिक में प्रेम प्यार और नफरत जो भारतीय जनता पार्टी, shivraj singh chouhan इससे पहले मुख्यमंत्री थे, मैं विधायक था, वो मुख्यमंत्री और आज के मुख्यमंत्री में जमीन आसमान का अंतर है।
क्या अंतर है?
ये नफरत से भरा हुआ शिवराज है। वो एक किसान का बेटा चुन के आता था, लोग पसंद करते थे और स्मूथली पॉजिटिविटी से अपनी बात कहता था। ये राजनीतिक लाभ के लिए कुछ भी स्टंटबाजी करते हैं। आपको अंदाजा है जो लाडली बहना योजना को लेके शिवराज जी रोज आयोजन करते हैं, एक आयोजन पे सिर्फ आठ करोड़ रुपया भाषण और माइक और टेंट के लगते हैं। और ये पैसा आता कहाँ से है? ये पैसा रोज हर हफ्ते वो पाँच सौ करोड़ रुपया कर्जा लेते हैं। आपने उनसे ये नहीं पूछा कि शिवराज जी आप ये पाँच सौ करोड़ रुपया हर हफ्ते कर्जा लेते हो, आप चले जाओगे, मुख्यमंत्री सदा तो रहना नहीं है, जो आएगी सरकार वो ये चुकाएगी कैसे? सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपया महीने साल का हमें देनदारियां देना पड़ती है। पहला राज्य है मेरा Madhya Pradesh.
महिलाओं के खाते में जा नहीं रही हैं पैसे।
नहीं, महिलाओं के खाते में जितना पैसा जाना था, अगर शिवराज जी को ये सहयोग करना भी था तो अठारह साल में ये मुख्यमंत्री थे, ये समझ आखिरी में क्यों आई? और चलो आई भी तो आप सीधे उनकी ग्यारह सौ की टंकी थी, आप हज़ार रुपये में सौ रुपये की गैस सिलेंडर कर देते। आपने इस तरह का आडंबर क्यों रचाया बहन के नाम पे? मतलब आपको वोट लेना है, उसकी स्टंटबाजी करना है और इस तरीके से बात करना है कि मैं हवस पद पे रहने की क्या होती है। पूरा प्रदेश कर्ज में डूबता जा रहा है। कानून व्यवस्था बहन की बात आई तो अभी तेरह लाख उन्नीस बीस में तेरह लाख से ऊपर बहनों का अपहरण हुआ है, गायब हुई है देश भर में। Madhya Pradesh में दो लाख हुई है। एवरेज देखो कहाँ है।
जो आप वो जो स्टेटिस्टिक्स की बात करते हैं वो पार्लियामेंट में रखा गया था होम मिनिस्ट्री के थ्रू।
यस,
तो जब हमने शिवराज जी से पूछा, उन्होंने कहा स्टेटिस्टिक्स जो है 2019 से 2021 का है। 2019 से 2021 कमलनाथ जी की सरकार थी उस वक्त।
नहीं, बात अगर ये उस तरह की करना चाहते हैं तो मैं समझता हूँ आपकी, मेरी और Madhya Pradesh की जनता की आंखों में धूल झोंकना चाहते हैं।
उसी
ये ये स्टेटिस्टिक्स जो आई है ये Madhya Pradesh की सरकार की उन्नीस बीस इक्कीस, बीस इक्कीस में किसकी सरकार थी? मतलब कितनी बड़ी झूठ। आपसे जब वो झूठ बोल सकते हैं तो आप आम जनता का क्या होगा? अरे गुन बीस उन्नीस के जून जुलाई में हमारी सरकार चली गई थी, जब से लेके बीस इक्कीस में उनकी सरकार थी ना, और सीधे स्पेसिफिक तारीख से तारीख के आंकड़े हैं।
हम्म।
तो ये समझाना चाहते हैं वो कि मैं किसी भी कुछ भी करूंगा पर सत्ता में रहना है मुझे। ये ये भावना ही अपने आप में एक पाप है, एक अपराध है। और उस अपराध बोध से आज का मुख्यमंत्री और पहले के मुख्यमंत्री में, पिछले मुख्यमंत्री में अंतर था। ये लूट की सत्ता के मुख्यमंत्री है।
अगर कमलनाथ जी की सरकार इतनी अच्छी थी तो फिर ज्योतिरादित्य छोड़ के क्यों चले गए थे उस वक्त?
ये ज्योतिरादित्य से नहीं पूछा आपने कभी?
नहीं, वो podcast में आए नहीं अभी तक।
तो कोई बात नहीं, उनसे पूछना कि जब जिन जिन मुद्दों पे, जिन इश्यूज़ पे वो इन्वॉल्व होते थे, हिस्सेदारी करते थे, एकदम से एट ए टाइम क्या हुआ?
हम्म। हम्म।
और फिर आपने अंदर बातें क्यों नहीं की, बाहर क्यों की? आपने
आ, उन्होंने कुछ नहीं कहा था अंदर?
कभी नहीं बोले।
congress की जब सरकार थी, कमलनाथ जी को वो कब से जानते हैं?
जिस दिन, जिस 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 दिन दिल्ली में जिस दिन उनके विधायक गए, उसके दो दिन पहले एक पॉलिटिकल अफेयर की मीटिंग थी, मैं भी उसका हिस्सा था, ज्योतिरादित्य जी भी थे। वो बैठे रहे, सब बातें हुई, डिस्कशन हुई, कमलनाथ जी भी थे, दिग्विजय सिंह जी भी थे, पर कोई उनका विरोध नहीं था।
हम्म।
अंदर अंदर कहानियाँ थी, वो कहानियाँ हमसे बेहतर आप जानती होगी।
हम्म।
तो मैं मानता हूँ कि शिवराज जी और ज्योतिरादित्य scindia ने Madhya Pradesh का कलंकित किया है लोकतांत्रिक जो इतिहास है वो वो उसको कभी भी हो सकता है कि वो आज खुश हैं, हो सकता है उनको सत्ता मिली और ये कह दिया चलो राजनीति में तो ये चलता है, पर उन्होंने एक नई जनरेशन को एक संदेश दिया है कि आप मर्यादित पॉलिटिक्स नहीं कर सकते हो, अमर्यादित पॉलिटिक्स करने का हमने कैनवास तैयार किया है, करो। उससे आज हो सकता है उनको एहसास नहीं हो इस बात का, पर Madhya Pradesh और लोकतंत्र को होगा एक दिन।
जो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स हुआ था, पहले गुड़गांव में हुआ, कर्नाटका में हुआ, आप भी गए थे, आप भी रिजॉर्ट में घुसने की कोशिश की आपने, लोगों को निकालने की कोशिश की।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
आ, उस वक्त बताइए आपको क्या लग रहा था कि हाँ निकाल के अपनी तरफ लेके आना है, क्या कर रहे थे आप उस वक्त?
नहीं, बात यह थी कि मेरे को विधायकों ने अंदर से संपर्क किया था और उन्होंने कहा था कि हमें रोका जा रहा है, आप आ जाओ तो हम किसी भी तरीके से चलने को तैयार हैं।
हम्म। हम्म।
यही तरी यही कारण था कि हम गए। एक एक व्यक्ति अगर किसी के साथ जा सकता है तो उसका अधिकार है, हम कैसे ला सकते हैं उसको।
हम्म। हम्म।
जब अंदर गए तो वहाँ की जब व्यवस्थाएं देखी, वो एक एक टेरर का माहौल, इतनी बड़ी सौ सवा सौ एकड़ की अंधेरी एक होटल, उसमें कौन कहाँ है ये पता ही नहीं रहता और केवल चुनिंदा लोग हैं होटल में और कोई नहीं है, पूरी होटल खाली है। तो इसका मतलब ये है कि मतलब ये नैरेटिव नरेंद्र मोदी जी ने कहा था मैं अलग तरह की राजनीति करना चाहता हूँ, बीजेपी कहती है डिफरेंट ऑफ पॉलिटिक्स, Madhya Pradesh दे भारतीय जनता पार्टी मर्यादित पॉलिटिक्स के गीत गाती थी, आरएसएस गाती थी, तो मेरे को वहाँ उसका एकदम विपरीत दिखा। ये इतनी सरकारें गिर गई, इतने विधायक, 500 से ऊपर विधायक दल बदल हो गए, कई सैकड़ों सांसद, पूर्व सांसद इधर उधर हो गए। तो ये मैसेज क्या है? ये मैसेज ये कि धीरे धीरे लोकतंत्र का खात्मा करना है।
आप आज हमारा संस्थान है
तो ऑपरेशन कमल जो है वो एंटी डेमोक्रेटिक हम्म।
हंड्रेड परसेंट, कोई भी आप भी नहीं कह सकते कि डेमोक्रेटिक है ये।
हम्म।
अभी हमारी सरकार आएगी तो मैं तो राहुल जी से ये सजेशन है
आपकी पार्टी ने नहीं किया? क्या कर्नाटका में नहीं होता था ये रिजॉर्ट पॉलिटिक्स?
कर
क्या Rajasthan में नहीं हुआ?
नहीं, Rajasthan में सरकार बचाई गई, सरकार गिराई नहीं गई।
हम्म। पर वही ना।
तो आप क्या कहते हो कि जो सरकार बचाना गुनाह हो गया और सरकार जो गिरा रहा था वो सही थे?
हम्म। नहीं, मैं पूछ रही हूँ, वो भी तो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स है।
नहीं नहीं, मैं आपसे मैं पूछ रहा हूँ, मेरा ये कर्नाटका में भी यही हुआ, हम अपनी सरकार बचा रहे थे, वो सरकार गिरा रहे थे।
तो कर्नाटका में
यही प-, यही परिस्थिति बनी गोवा में, यही परिस्थिति बनी ग्यारह ग्यारह राज्यों में। आज जो सरकार है उसमें मध्य बीस तीस प्रतिशत सरकार बीजेपी के पास जो है वो खरीद फरोख्त की सरकार की है, राज्य सरकार है नरेंद्र मोदी के पास। तो ये भावना कि ये बोलना कि लोकतंत्र को हम जैसे करेंगे राजनीति है, ये अलग तरह की पॉलिटिक्स नरेंद्र मोदी लाए, इसलिए तो देश ने नहीं चुना था इतने बड़े भारी बहुमत से उनको। वो जब बातें मर्यादा की करते थे, उन्होंने दो करोड़ रोजगार की बातें की, नए सपने दिखाए, नई व्यवस्थाएं बताई, बड़ी इकोनॉमी बताई, बात तो सब उल्टी हुई और काम भी जो डिसीजन हुए, जो देश ने देखा वो उल्टा देखा, विपरीत देखा।
दल बदल कानून को लेकर आपके कोई विचार हैं? क्योंकि आपकी सरकार जो है Madhya Pradesh में सिर्फ अठारह महीने चली, ज्योतिरादित्य scindia जो हैं वो टूटकर बीजेपी में आए। तो ऐसे ही महाराष्ट्र में हुआ जब शिंदे जी निकलकर बीजेपी में आए, उससे पहले भी कई बार ऐसे हो चुका है। तो as a youth leader what do you feel कि जो दल बदल कानून है क्या वो बहुत ही वीक हो गया है?
नहीं, बिल्कुल, जिस देश में दल बदल कानून की जो नीति थी, नियति थी कि क्यों बने, इसलिए कि सरकारें पाँच साल चले और पाँच साल चलने के साथ साथ स्थायी सरकार विकास करें।
हम्म।
अभी चूंकि दल बदल कानून को अलग अलग तरीके से पेश किया जा रहा है, जो लोग थोड़ी संख्या में जाते हैं वो चुनाव वापस इस्तीफा देते हैं, चुन के आ जाते हैं।
हम्म।
जो बड़ी संख्या में वर्थ फोर जो दल बदल कानून से फिफ्टी फिफ्टी जाते हैं तो वो उसके कानून के दायरे में नहीं आते हैं। पर अल्टीमेटली नुकसान किसका होता है? जनता का होता है। पाँच साल सरकार जिस एजेंडे के लिए बनती है तो देश का, प्रदेश का नुकसान होता है। तो मैं सोचता हूँ, मैं राहुल जी से भी रिक्वेस्ट करूँगा, ये इंडिया के जितने हमारे परिवार के लोग हैं इनके बीच में भी इस विषय को ले जाने की कोशिश होगी कि दल बदल कानून जो क्वेश हुआ है, अब जो दल बदलेगा, एक बार बदला तो एक चुनाव के लिए उसको स्किप करना चाहिए, फिर वो चुनाव लड़ नहीं सकता एक बार।
मतलब election commission rule डाले।
election कमीशन रूल डाले, नियम बने, कानून पास हो कि अगर कोई व्यक्ति किसी पार्टी से एक बार चुन के आ गया और इस्तीफा देता है तो फिर एक चुनाव उसको नहीं लड़ना है, वो अपने आप लिपिबद्ध हो जाएगा तो इससे जो ये देश का नुकसान हो रहा है और जो लोकतंत्र की हत्या हो रही है, ये फिर हो सकता है कि बचे।
हम्म। हम्म।
तो मैं मानता हूँ कि ये दल बदल कानून तो अब क्वेश हो चुका है, उसकी अब मतलब बना कानून या नहीं बना, उसकी उपयोगिता एकदम निरत हो गई है। तो अब फिर से इस पे सोच के एक बार जिसने दल बदला उसको स्केप करना चाहिए चुनाव, उसको लड़ने का अधिकार छीनना चाहिए, उससे
मतलब ये लूप होल था और वो लूप होल बंद होना चाहिए।
बंद होना चाहिए। बिल्कुल सही है।
एक रिपोर्ट है जीतू जी, इसमें लिखा हुआ है Congress strategy in poll bound Madhya Pradesh perplexes its Muslim leaders. इसमें ये लिखा हुआ है कि आपकी पार्टी जो है वो एक ओवरड्राइव में है मेजॉरिटी हिंदू वोट्स वोटर्स को अपने तरफ आकर्षित करने के लिए, कि पार्टी जो है, पार्टी के कार्यकर्ता जब भी आपके पार्टी लीडर कमलनाथ जी स्टेज पे आते हैं तो जय श्री राम जय श्री राम बोलते हैं, फिर नर्मदा आरती होती है, सुंदरकांड पाठ होता है, धार्मिक लीडर्स को बुलाया जाता है। तो जो मुसलमान तबका है वो थोड़ा कंफ्यूज हो गया है कि हम जाएं तो किसके पास जाएं। एक तरफ बीजेपी है जो एक स्ट्राइडेंट हिंदुत्व, आपने खुद कहा कि शिवराज जी जो है वो उनका पहले एक सरल सहज मुख्यमंत्री थे, वो इफ्तार पार्टीज़ में जाते थे, वो क्रिसमस सेलिब्रेशन में जाते थे, लेकिन अब वो थोड़े से कट्टर नज़र आते हैं। और दूसरी तरफ आपकी पार्टी है। अब मुसलमान किस तरफ जाए, मुसलमान वोटर, अगर दोनों ही हिंदुत्व पार्टियां बन जाएंगी तो?
नहीं, ये देश क्या है, ये तो गंगा जमुना तहजीब का देश है। congress पार्टी का इस तरह के रिलीजन वर्क में कोई आज का नया काम नहीं है। इंदिरा जी हमेशा मठ मंदिरों में जाते थे, नेहरू जी जाते थे, गांधी जी भी ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सद्बुद्धि दे भगवान। ये ये भजन क्यों बना था? ये पैगंबर ने और भगवान राम ने और भगवान कृष्ण ने संदेश क्या दिया है? एक ही संदेश है, प्रेम से, प्यार से, मोहब्बत से, इंसानियत को जिंदा रख के हम सबको जीना है। भारतवर्ष की प्राचीन परंपरा क्या है? और भारतवर्ष जब आज़ाद हुआ था, जब यहाँ लोकतंत्र आया था, तभी हुआ था ना जब देश में ये धार्मिक कट्टरता कम हुई थी, एकजुटता से सब भिड़े थे और सब ने एक थाली में खाया था। तो ये बात कहना मैं हिंदू हूँ, मैं रोज़ मेरी जीवन शैली हिंदुत्व, धार्मिक हिंदू रीति रिवाज के हिसाब से मेरा परिवार का पालन पोषण, धार्मिक गतिविधियाँ होती है। मैं आज जब आपसे मिला तो उससे पहले मैं पूजा करके आया, इस पे किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। अगर कमलनाथ जी या congress पार्टी के जो हिंदू धर्म के परिवार के साथी अपने रिलीजन से चलते हैं तो उसका स्वागत आप लोगों को या बीजेपी को क्यों बुरा लगता है?
नहीं, राजनीतिक हिंदुत्व, हिंदुत्व की बात है।
बात बात है नहीं नहीं रा, ये राजनीतिक हिंदुत्व की बात नहीं है।
रैलीज में अगर होता है ना तो हाँ।
आप अगर अभी आप मैं आप और मैं सामने बैठे हैं तो ये मैं हिंदू हूँ तो ये हमारी जो धार्मिक रीति रिवाज से वो हम करा, तो ये इसमें किसी को परहेज नहीं होना चाहिए। पर हम उस वो बौद्ध हो, चाहे महावीर हो, चाहे गुरु नानक देव जी हो, चाहे मुस्लिम्स हो, इनके खिलाफ नहीं जाएंगे। हम उनका भी सम्मान करेंगे जो लो-, जो संविधान में लिखा है, उनके धर्म के आधार पे वो जिए, उसकी रिस्पेक्ट करेंगे। ये congress पार्टी की नीति है। congress पार्टी की नीति ये कभी नहीं रही कि हमें इधर कट्टर होना है कि उधर। ये जब हम करते हैं हिंदू धर्म के हिसाब से अपने रीति रिवाज करते हैं, वो भी अपने अधिकार से करते हैं, और जो मुस्लिम्स या अदर्स रिलीजन के सिख या बौद्ध या महावीर के मानने वाले जैन धर्म के लोग जब वो अपना जीवन यापन करते हैं उसकी भी रिस्पेक्ट करते हैं, उसमें भी सहयोगी होते हैं, संलग्न होते हैं। यही तो अंतर है congress और बीजेपी में। बीजेपी कभी congress जैसी नहीं हो सकती है। बीजेपी कट्टरता गुमराह करके नफरत फैला के सत्ता में आई है और आना चाहती है। congress पार्टी ने देश का विकास किया, लोगों को देने की कोशिश की, देश को आज़ाद कराया और उसके बाद सत्ता में आई और फिर देश की उन्नति आर्थिक की। इनमें और हम में कभी एक जैसा भाव बन ही नहीं सकता है।
तो ये जो इंडिया ग्रुपिंग बनी है I N D I A, ये इनकी राजनीति कैसी होगी?
इनकी राजनीति लोकतंत्र बचाने की होगी फर्स्ट। सेकेंड, जो एक सामूहिक भ्रष्टाचार नरेंद्र मोदी जी ने चालू किया देश के सामने, जो ऑर्गेनाइज तरीके से होता है, उसको कानूनी अमला जामा, अमली जामा पहनाते हैं और बाकी कोई इसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं उसको भ्रष्टाचारी कहते हैं। ये इसको एक, एक व्यवस्थित तरीके से मीडिया को साथ लेके किया जा रहा है, इसको बचाने का है।
तो क्या क्या मीडिया को भी बचाना है, लोकतंत्र को बचाना है, और क्या बचाना है?
हंड्रेड परसेंट बचाना है,
इंडिया देश बचाना है, ठीक है, प्यार की राजनीति भी करनी है, ये सब इंडिया करेगी, ठीक है।
देश बचाना है, बिल्कुल बिल्कुल, यस,
अगर इंडिया ये सब करेगी तो प्रधानमंत्री कौन होगा? लीडरशिप तो कुछ चाहिए ना।
बिल्कुल सही बात है आपकी। अभी जैसा मुझसे पहले भी प्राइमरी फेस में ऊपर जब ये बातें हुई थी तो सबने मिलके अपनी बात कही है बेंगलोर में, वही लाइन हमारी है कि एक दो मीटिंग हुई है, धीरे धीरे हर चीज़ क्लियर होती जाएगी, समय है उसके लिए।
हम्म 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 बार बार पोस्टपोन क्यों होता है ये मीटिंग? बैंगलोर का डेट भी पोस्टपोन हुआ, उसके बाद जो अगली मीटिंग होनी है वो भी पोस्टपोन हो रही है, जो मुंबई में होनी थी वो भी पोस्टपोन होगी, जो पटना में जो मीटिंग हो रही थी उसमें प्रफुल्ल पटेल साथ में बैठे हुए थे, किसी को पता भी नहीं था कि ये गद्दार निकलने वाले हैं, बाहर निकलेंगे। उसके बाद बेंगलुरु में हुई, बेंगलुरु में नीतीश जी नहीं आए प्रेस ब्रीफिंग के लिए, नाराज़ हो गए क्योंकि वो इंडिया नाम से सहमत नहीं थे। इंडिया नाम को लेके फिर अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू है। जब मैंने अभी अधीर रंजन जी से बात की थी, podcast में आए थे, तो मैंने कहा कि बंगाल में सीट शेयरिंग, उन्होंने, मैंने कहा दीदी के साथ सीट शेयरिंग करेंगे कि उन्होंने कहा कि दीदी या दादा पता नहीं किसके साथ चलेंगे हम। तो बात ऐसी है कि सीट शेयरिंग ही वहाँ से बात शुरू होती है, सीट शेयरिंग की। अभी तो बहुत सारी चीज़ें करनी है, एक मैसेज निकालना है।
एक एजेंडा निकालना है, सीट शेयरिंग है, उसके बाद प्रधानमंत्री कैंडिडेट।
स्मिता जी, नहीं, बात यह है कि नेचुरल है, स्वाभाविक है कि इतने अलग अलग दल एक साथ आए हैं तो कुछ न कुछ ऐसी बातें जो अव्यवहारिक रूप से आप लोग जब इसको व्यवहारिक रूप में देखना चाहेंगे तो कुछ सवाल खड़े होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इसको नज़रअंदाज भी नहीं किया जा सकता और नकारा भी नहीं जा सकता।
हम्म।
पर अल्टीमेटली गोल सबका एक है और वो जिस तरीके की देश में पॉलिटिक्स चल रही है, नैरेटिव चल रहा है दबाने का, डराने का, लोग सरकारें गिराने का, जो ऑर्गेनाइज भ्रष्टाचार जो एक एक दल करता है और बाकी को भ्रष्टाचारी कहता है, ये सब भावना देश देख रहा है।
हम्म।
और इससे बड़ी बात, देश का बाकी जो स्केल है, जो आम आदमी का जीवन स्तर है, उसकी जो इनकम ऑफ सोर्स है, जो वो गिरती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, देश कर्जदार होता जा रहा है। जिनने पाँच ट्रिलियन डॉलर की बात की थी, उनने तो एक सौ पचपन लाख करोड़ के कर्जे में देश को ला दिया।
अच्छा, सारी दिक्कतें तो आप बता ही रहे हैं, तो उसके लिए सोल्यूशन क्या है?
तो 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 तो
सोल्यूशन एक भी प्रोग्राम अभी तक नहीं आया अदर देन दिस थिंग कि देश बचाना है, संविधान बचाना है, मीडिया बचाना है, आ, किसान को, पर करेंगे क्या, कैसे?
अभी तक आपने जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री बने थे और उन्होंने उदारीकरण का ये जो विश्व बाजार की एक नई इकोनॉमी लेके आई थी, तब भी सवाल थे।
हम्म। जी।
जब ये बात आई न, न, तब तब भी
सवाल आपके कोalition में था, सवाल और कोई नहीं पूछ रहा था, सब लोग तारीफ कर रहे थे आपको। I don't think you remember it also, क्योंकि उस वक्त बाकी पूरी दुनिया, देश का एक एक आदमी उस उदारीकरण को लेके तारीफ कर रहा था डॉक्टर मनमोहन सिंह, लेकिन कोalition में बैठे आपके ही दोस्त उसको क्रिटिसाइज कर रहे थे।
नो, आप आप हो सकता है मेरे से बेहतर जानते हो इस बात को, क्योंकि मैं देश की पॉलिटिक्स में नहीं था, पर मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि बीजेपी और उस समय उसके साथ चलने वाले दल आरएसएस, इन्होंने एजेंडा चलाया हुआ था स्वदेशीकरण का, इसका जागरण मोर्चा, तो इन, ये विरोध कर रहे थे, ये नरेंद्र मोदी और इनकी पार्टी विरोध कर रही थी।
जागरण मोर्चा उनका तो हाँ, आपकी पार्टी अब कह रही है ना, अब कह रही है कि एचएल खत्म हो जाएगा या डोमेस्टिक इंडस्ट्री खत्म हो जाएगी।
आप स्पेसिफिक
ऑपोजिशन हमेशा ये बात उठाती है कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री खत्म हो जाएगी, लेकिन जो इंडस्ट्री है वो तो चाहती है कि ओपन हो जाए इंडस्ट्री।
नहीं, ये जैसे आपने ये दोनों अलग अलग सवाल है स्मिता जी।
हम्म।
एक देश की संपत्ति से आधारित हम सरकार बनाते क्यों हैं? पब्लिक के लिए। सरकार होती, सत्ता होती किसके लिए? जनरली देश की जनता के लिए। तो एक बहुत बड़ा वर्ग जो सार्वजनिक उपकरणों के माध्यम से सरकार की सेवाएं लेता था या अपने जीवन यापन करता था, देश को आगे बढ़ाता था, वो एक अलग स्केल है। एक स्केल वो है जो वर्ल्ड वाइज आप क्या-क्या चीज़ें आप एक विश्व बाजार में देश की इकोनॉमी बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। तो इसकी एक स्मूथ रेखा congress पार्टी की सरकारों ने उसको बैलेंस किया है। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने ऐसा नहीं किया है। ये जो सार्वजनिक फायदे में चलती हुई संपत्तियों को बेचना, ये चलन तो सारी बीजेपी की सरकारें लाई, अटल जी के उसमें भी हुआ, अभी भी हो रहा है। तो मैं इस बात को इस तरीके से नहीं कहना चाहता, पर हम जहाँ थे कि ये जो इंडिया बना ये करेगा क्या, करेगा कैसे, ये वैसे ही करेगा जो 10 साल सुनहरे आर्थिक नर-, मनमोहन सिंह जी लेके आए थे, उससे अच्छा लेके आएगा, नई आधुनिक नीति के साथ लेके आएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
जो rahul gandhi जी ने एक विचार दिया था इस देश को, देश की जनता के जेब में खाते में पैसा डालना, उससे ये ज-, ये भावना नहीं थी कि उसके पैसे में खाता, जेब में खा-, पैसा डाल के मोबिलाइज करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
उद्देश्य ये था कि देश की इकोनॉमी में चलन में बने, लोगों के पास खर्चे के पैसे बढ़े, इंडस्ट्री बढ़े।
हम्म। जीतू जी, उस वक्त जो यूपीए वन था वो कोalition वाला था, वहाँ पर congress जो है इट वाज वीकर बिकॉज आपके पास नंबर इतने नहीं थे। पर जब यूपीए टू आया तो योर पार्टी वाज स्ट्रॉन्गर। हाँ, अब अगर आप देखें कोalition में आप congress पार्टी जो है इस गुट में सबसे ज़्यादा नंबर आपके हैं, congress के हैं, तो जाहिर सी बात है लोग कहेंगे कि congress का प्रधानमंत्री होना चाहिए, congress पार्टी का। क्या आपके वर्कर्स ये नहीं कहते?
कौन सा दल है ऐसा जो ये नहीं चाहता है कि मेरे दल का प्रधानमंत्री होना चाहिए?
वो तो कुमारस्वामी भी चाहेंगे।
ये बात है। तो अब जब पर, आज परिस्थिति क्या है, सिचुएशन क्या है पॉलिटिकल, मैं भी चाहूँगा देश के प्रधानमंत्री राहुल जी बने, और मैं चाहता भी हूँ, बोलता भी हूँ, पर congress पार्टी के बने, पर जिन परिस्थितियों में है उसमें निर्णय साझा होगा, सब मिलके होगा, सारा, सारा जो इंडिया का एक पूरा प्रोसेस बना उसके आधार पे होगा।
हम्म। हम्म।
मैं, मैं नहीं मानता, और खैर मैं नेशनल पॉलिटिक्स में नहीं हूँ तो इन बातों का, पर जनरली एक वर्कर क्या सोचता है, एक, एक पार्टी का कार्यकर्ता क्या सोचता है, उस आधार पे आज जो नीड है देश की उसके आधार पे हमारे दल को चलना चाहिए, congress पार्टी को चलना चाहिए, और यही कारण है कि इंडिया का निर्माण हो।
तो आपने rahul gandhi से कभी कहा कि प्रधानमंत्री बनिए?
नहीं, मैंने उनसे डायरेक्ट तो नहीं कहा, पर नेचुरल है, स्वाभाविक है। आप, राहुल जी
लोग कहते हैं उन, आपके जैसे यूथ लीडर्स
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कहते हैं, और ओ हाँ, हंड्रेड परसेंट पर उनका जो सोच और उनका जो विचार है कभी पद का नहीं रहा।
उनको।
मुझे ये मिले, जो मनमोहन सिंह जी की गवर्नमेंट थी जब राहुल जी को कुछ भी मिल सकता था, अंतोगत्वा राहुल प्रधानमंत्री जी ने एक बार उनको प्रधानमंत्री पद का भी ऑफर किया था।
हम्म।
मैं ऐसा नहीं मानता हूँ कि राहुल जी किसी पद के लिए कुछ करते हैं, जितना मैं उनको जानता हूँ। rahul gandhi जी पद एक अपनी जगह हो सकता है, राजनीतिक लाभ एक अपनी जगह हो सकता है, पर अल्टीमेटली एक स्वच्छ और ईमानदार व्यक्ति क्या होता है वो उसके व्यक्तिगत जीवन में भी और राजनीतिक जीवन में भी वो हमेशा प्रदर्शित करते हैं। और मैं
पद में आना इज नॉट समथिंग रॉन्ग।
हाँ।
ये ऐसे क्यों आ, आप कहते हैं कि वो पद में आना नहीं चाहते क्योंकि he is not a selfish person या फिर वो पावर के लिए नहीं करना चाहते? पद में आके आप अपने प्रोग्राम्स एंड पॉलिसीज़ को आप उसको अमली जामा पहना सकते हैं, लेकिन अगर आप पद पे नहीं होंगे तो फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपकी नहीं है, तो कुछ गलत मलत होगा तो वो बोलोगे मैंने तो नहीं किया ये, है ना?
नहीं, राहुल जी ने जब भूमि अधिग्रहण अधिनियम हुआ तो हमारी पार्टी के भी कई लोग विरोध में थे, जो एक का चार गुना एग्रीकल्चर के को मिलना चाहिए, कृषकों को मिलना चाहिए, उसको लेकर राहुल जी ने हमेशा दृढ़ता से बात की, करना चाहिए। जब जो करप्शन का बिल आया था जिसमें विधायक और सांसद छूट गए थे, उसकी आप लोगों ने बहुत निंदा की। जब rahul gandhi ने एग्रेसिव तरीके से आए और उन्होंने कहा कि आप सिर्फ विधायक लेवल तक को नहीं ले सकते, इसमें सांसद को भी इंक्लूड करो कि अगर किसी प्रकार का करप्शन को लेके या किसी प्रकार के चार्जेस लगते हैं तो जो पंच पे लगेंगे, सरपंच पे लगेंगे, वही सांसद पे लगेंगे। तो आप लोगों ने उसको बहुत क्रिटिसाइज़ किया कि उस बिल को फाड़ दिया, ये कर दिया। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ही किया था।
हम्म। हम्म।
रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ rahul gandhi कब भागे रिस्पॉन्सिबिलिटी से? ऐसा आदमी आप दूसरा बता दो, भारतीय जनता पार्टी में बता दो, आज का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक भी उदाहरण बता दो कि 2014 का चुनाव हम हारे, 18 का चुनाव हम हारे, rahul gandhi जी अध्यक्ष थे, उन्होंने छोड़ दिया। आप लोग कहते रहे थोड़े दिन की कहानी है, थोड़े दिन में घूम फिर के फिर माँ बेटे की सर पार्टी हो जाएगी, आज नहीं आज ये है, कल अभी मैडम को बना दिया, फिर rahul gandhi बन जाएंगे, चुनाव और सब कुछ न कुछ होगा। उन्होंने दृढ़ता से देश को बताया कि जिम्मेदारी मेरी थी कि चुनाव जीतना चाहिए, नहीं जीते पद नहीं लूँगा। ये क्या गुनाह है? ऐसा उदाहरण कहीं दूसरा मिलता है आपको? तो rahul gandhi कब रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागे?
हम्म, पर वो
हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटी ली उन्होंने। पद को त्यागना या पद के मोह को कम करना या समाप्त करना और रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना, दो अलग अलग बातें।
हम्म, हम्म।
रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते तो ये देश में इतनी बड़ी यात्रा क्यों करते? रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते तो ये अभी जगह जगह जो वीकर लोग हैं अलग अलग ग्रुप्स वाइज, वो एग्रीकल्चर से हो या आज ही गए थे वो सुबह मंडियों में, ट्रक ड्राइवर के पास जाते, मैकेनिक के पास जाते, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती तो ये दर्द सरकार, ये जाना क्या होता है? ये जाना उनकी तकलीफों को सरकार को और आप लोगों को बताना होता है, देश को बताना होता है, पब्लिक फोरम पे उनकी, उनके दर्द को लेके आना होता है।
नीरजा जी ने किताब लिखी है, जो एक बहुत सीनियर पत्रकार हैं, उन्होंने किताब लिखी है how prime ministers take decisions.
जी।
तो उसमें उन्होंने कहा है कि जब अ, वक्त था, अ, सोनिया जी को ऑफर आया था कि आप प्रधानमंत्री बनिए, तो उस कमरे में मनमोहन सिंह भी थे, डॉक्टर मनमोहन सिंह भी थे, सोनिया जी भी थी। और अ, जब rahul gandhi अंदर आए और उन-, उन्होंने कहा कि मैं जो भी हो मैं अब प्रधानमंत्री नहीं बनने दूंगा, मेरी दादी अ, को मारा गया, मेरे पिताजी का देहांत हुआ, आपको भी मार देंगे। और सोनिया गांधी के आंखों में आंसू आए and she didn't say anything. और फिर उसके बाद डिसीजन लिया गया डॉक्टर मनमोहन सिंह को अ, प्रधानमंत्री बनने का। ये उनकी किताब में है और उन्होंने एक दो लोगों को कोट किया है जो कमरे में थे, अ, जब ये हुआ। तो मुझे बताइए कि, अ, क्या ये एक, एक मेजर फैक्टर है कि rahul gandhi नहीं बनना चाहते प्रधानमंत्री?
नहीं, मैंने कब कहा कि rahul gandhi प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहते?
उन्होंने खुद कहा है कि वो नहीं बनना चाहते।
नहीं, उन्होंने आज ये नहीं कहा कि उस समय नहीं बनना चाहते थे।
उस समय सोनिया गांधी को नहीं बनने दिया।
नो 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 नो, सोनिया गांधी जी मनमोहन सिंह जी बने, उसके पहले का नीरजा जी का ये वाकया हो सकता है जो जिसको मैं जस्टिफाई नहीं करता हूँ।
हम्म। हम्म। जी जी ठीक है, ओके।
ये किताब में क्या लिखा वो उनकी जाने, पर जो जो उस पीरियड में सोनिया जी ने तो देश को बताया, दुनिया को बताया कि मैं प्रधानमंत्री पद सर्वसम्मति से उनके पास था और उन्होंने नहीं लिया, हम इतना जानते हैं।
जी जी। हम्म।
और फिर पार्टी ने निर्णय लेके मनमोहन सिंह जी को बनाया।
जी।
राहुल जी उस दस साल में जब मनमोहन सिंह जी ने कई बार उनको ऑफर किया आप मंत्री बनो, ये बनो, वो बनो, दो तीन चार बार के किस्से मुझसे बेहतर आप जानती है, तो उन्होंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जिस तरह की शुरुआती दौर की होती है एक राजनीतिक व्यक्ति के आने की, वो उन्होंने सोच समझ उनकी उस तरह की सीखने की रखी।
हम्म। हम्म।
उसमें जल्दीबाजी इस बात की नहीं की कि मैं पद पे बैठ के किसी किसी तरह का कोई डिसीजन लूँ।
हम्म।
उसके पहले वो हमेशा कहते हैं कि नरेंद्र मोदी सर्वज्ञानी हो सकते हैं, मैं सीख के काम करता हूँ।
हम्म।
राहुल जी हर बार ये बात कहते हैं।
तो यूथ लीडर्स जैसे आप हैं, जो युवा congress के जो युवा वर्कर्स हैं, क्या वो चाहते हैं कि प्रियंका गांधी भी इलेक्शन लड़े 2024 की?
तो नहीं, ये यूथ क्या चाहते हैं, सबकी अपनी पसंद हो सकती है, पर मैं चाहता हूँ कि rahul gandhi देश के प्रधानमंत्री बनना चाहिए।
जी।
पर आज की सिचुएशन बने या कब बने ये अपनी जगह हो सकता है, पर जो सिनेरियो आज है उसमें देश का जैसा पहले मोटिव था कि लोकतंत्र को बचाना चाहिए, सबसे पहली प्रायोरिटी है, और देश में एक ऑर्गेनाइज भ्रष्टाचार जो नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार कर रही है और दूसरे को भ्रष्टाचारी कह रही है, ये अपने आप में इस देश के साथ बहुत बड़ा आघात है।
हम्म। हम्म।
एक तरफ जैसा मैंने पहले भी कहा कि दूसरी जो सरकार से नीड होती है वो धीरे धीरे उसका स्केल घटता जा रहा है, और एक जो सरकार की हठधर्मिता बढ़ती जा रही है, उसका प्रभाव बढ़ता जा रहा है, उसका उसकी उसके अधिकार बढ़ते जा रहे हैं। स्वायत्त संस्थाएं क्यों बार बार सवाल खड़े होते हैं, इस ये सब बातें देश के लोकतंत्र से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आज देश चाहता है, हमारी पार्टियाँ चाहती हैं, इंडिया चाहता है कि उसको सिक्योर कैसे करें। आज मोटिव एक है।
हम्म। अ, मैंने प्रियंका गांधी के ऊपर अ, सवाल पूछा था, क्या अ, पार्टी चाहती है कि प्रियंका गांधी भी अ, सक्रिय राजनीति में तो हैं ही, वो कैंपेन करती हैं, लेकिन अ, इलेक्शन नहीं लड़ती खुद, तो क्या वो चाहेंगे कि 2024 इलेक्शन में वो लड़ें?
मेरे ख्याल है वो जब से राजनीति में आई है उसके बाद अभी लोकसभा आएगी, तो वेट करें, सब सही समय पे सही होगा।
हम्म। आप क्या चाहते हैं अ, Madhya Pradesh की राजनीति में? Do you want to play a bigger role, या फिर आप अ, लोकसभा चुनाव में you want to take part, you have a larger goal in mind?
नहीं, मैं क्या चाहता हूँ, ये मेरे चाहने से तो कुछ होगा नहीं। मेरे चाहने से कुछ होता तो राजनीति में सब कुछ न कुछ बनना चाहते हैं।
मैंने जो चाहना था वो मैंने बता दिया कि मैं कैसा एक अच्छा इंसान रहूँ, अच्छा पॉलिटिकल वर्कर रहूँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मेरे काम से, मेरे डिसीजन से कैसे लाभ मिले। मैं विपक्ष में इसलिए किसानों की बात कर रहा हूँ, बेरोजगारों की बात कर रहा हूँ, अव्यवस्थाओं की बात कर रहा हूँ, भ्रष्टाचार की बात कर रहा हूँ। जब सत्ता में मैं था थोड़े दिन के लिए, तब भी मैंने जो डिसीजन लिए थे वो मैं समझता हूँ कि एक नए, एक बार पहली बार बनने वाले मंत्री के लिए डेयरिंग वाला काम थे। तो मैं ये नहीं कहता
क्या काम थे, क्या लिए आपने, क्या डिसीजन लिए?
वो बहुत सी बातें हो सकती है, पर सबसे बड़ा काम था कि एजुकेशन मिनिस्टर था मैं।
हम्म।
हमारे यहाँ पे असिस्टेंट मतलब रेगुलर प्रोफेसर्स बहुत कमी थी।
हम्म।
तो मेरी थॉट प्रोसेस था कि कम से कम फिफ्टी परसेंट तो रेगुलर प्रोफेसर्स हो शिक्षा के, इसमें सब वेतन भोगी टाइप या अलग से पढ़ाने गेस्ट फैकल्टी के रूप में आते हैं। तो उसका कई विरोध हुआ, कई लोगों ने कई प्रकार का, या दो तीन महीने चार महीने बहुत विरोध चला उसका। उसके बाद भी मैंने डिसीजन लिया और अल्टीमेटली असिस्टेंट प्रोफेसर आप पढ़ा रहे हैं पूरे प्रदेश में, चार पाँच हज़ार आदमी एक साथ लगाए तो, और एक भी एलिगेशन नहीं लगा, किसी प्रकार का आरोप नहीं लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
वन टाइम वन क्लिक में सबके अपनी अपनी जगह पोस्टिंग हुई। इससे ज़्यादा पारदर्शिता का काम ना शिवराज के बीस साल में एक भी डिसीजन में नहीं हुआ। तो मैं मानता हूँ कि ये कोई मेरी तारीफ़ के लिए नहीं कह रहा हूँ, पर मैं क्या चाहता हूँ, मैं हाँ पद क्या मिले ये पता नहीं, पर मुझे अच्छा इंसान और एक अच्छा पॉलिटिकल वर्कर लोग समझे, ये हमेशा अपेक्षा रहती है और वो कोशिश मैं हमेशा करता भी रहता हूँ।
हम्म। अंत में जीतू जी, मैं एक सवाल पूछूंगी जो मैं सभी पॉलिटिशियन से पूछती हूँ, जो भी पब्लिक लाइफ में होता है उनसे मैं पूछती हूँ, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ के बारे में। आप यूथ लीडर हैं, सोशल मीडिया में भी सक्रिय हैं। इस प्रोग्राम जब हम यहाँ भोपाल में रिकॉर्ड कर रहे हैं तो मैंने इलेक्शन कमिश्नर से भी पूछा था about social media. Social media का इम्पैक्ट बहुत है राजनीति में आजकल, तो आप भी सोशल मीडिया में बहुत एक्टिव हैं, मीडिया में भी एक्टिव हैं, तो आप मुझे बताइए कि ये सोशल मीडिया का इम्पैक्ट मेंटल वेलबींग पर कितना प्रभाव है?
नहीं, बिल्कुल। क्या है कि एक तो सोशल मीडिया से सूचनाओं का आदान प्रदान, मीडिया का रोल प्ले करना, पर कितना सही और कितना गलत, किस तरीके से पब्लिक पे वो इम्पेक्ट करता है, ये एक देश के लिए एक उस विचार का विषय है। सोशल मीडिया में एग्जैक्ट तो नहीं पर सेवेंटी परसेंट बातें किसी न किसी रूप में एक भ्रम के रूप में लोगों को गुमराह करने के रूप में यूज़ होती है। वो अलग अलग प्लेटफार्म हो सकते हैं, तो उसका एक मॉनिटरिंग सिस्टम तो होना चाहिए। और अल्टीमेटली उसकी गाइडलाइन ये मेरे को जो मेरे लिए जो ठीक है, मेरे दल के लिए जो ठीक है या मेरे ग्रुप के लिए जो ठीक है, उसको तो मैं अलग नज़रिए से देखूं और बाकी को अलग नज़रिए से देखूं, ये नहीं है। इसकी एक प्रॉपर गाइडलाइन जैसे मीडिया की है, ऐसी सोशल मीडिया की भी अब बनाने की आवश्यकता है, जिसमें अल्टीमेटली देश का कोई नुकसान नहीं हो। देश सबसे प्रथम है और आ, मैं मानता हूँ ये आज की नीड है, होना चाहिए। सबका अपना एक अधिकार है, अपनी एक आवाज़, एक बात कहने की जगह मिलती है लोगों को। आज ट्विटर पे है, आज जिसके जितने फॉलोअर हो बने, पर वो अपनी बात खुद ही कहे और खुद ही सुने तो भी तो उसको एक अंतर मन में ये हो गया कि हाँ मैं अपनी बात कह सकता हूँ कहीं।
हम्म।
तो एक इसको पॉजिटिविटी से लेना चाहिए और इस पर एक कोई गाइडलाइन बनना चाहिए।
Thank you very much. आप ANI podcast में आए, धन्यवाद, and all the best to you.
Thank you.
Doctor Alawa, thank you so much for coming on the podcast.
Thank you.
आप एक ट्रेंड फिजिशियन हैं बाय प्रोफेशन, आप All India Institute of Medical Sciences में uh, काम कर चुके हैं, which is a very prestigious organisation. Medical profession से पॉलिटिक्स का रास्ता कुछ बताएंगे कि क्यों आप, why did you get into public service, क्यों uh, आपको ज़रूरत महसूस हुई?
Madhya Pradesh के धार जिले के कुक्षी तहसील के एक छोटे से ग्राम से मैंने प्राइमरी स्कूल पास की। उसके बाद शहरी क्षेत्र में पढ़ाई के लिए गया। मैंने मेडिकल प्रोफेशन पीएमटी में 2001 में मेरा सिलेक्शन हुआ पीएमटी में, उस समय पीएमटी हुआ करती थी। और pre medical test 2001 में श्यामशाह मेडिकल कॉलेज में जब डॉक्टर बना एमबीबीएस के लिए चयन हुआ।
PMT stands for जी। हम्म।
उसके बाद मैंने मास्टर जनरल मेडिसिन में मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन ग्वालियर से गजराजा मेडिकल कॉलेज से किया। और जब दिल्ली एम्स में सीनियर रेजिडेंस के रूप में सेवाएं दी, उसके बाद असिस्टेंट प्रोफेसर बना। तो जब गांव से लेके एक मेट्रो शहर तक का सफ़र किया और मैंने जो हालातों का जायजा लिया, तो मैंने महसूस किया कि आज भी प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में, खासकर आदिवासी इलाकों में, जो बेसिक फैसिलिटी हेल्थ को लेकर हो, चाहे एजुकेशन को लेकर हो, शहरी क्षेत्र की तुलना में हम लोग पचास साल पीछे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनको बेहतर कैसे किया जाए। आज ट्राइबल एरिया में दूर दूर तक विशेषज्ञ डॉक्टर नहीं है, आज अच्छे स्कूल नहीं है, छात्रावास नहीं है, वहाँ पे कैसे उस फैसिलिटी को दिया जाए।
हम्म।
तो मुझे लगा कि ये फैसिलिटीज़ को बेहतर बनाने के लिए पॉलिटिक्स एक बेहतर माध्यम है।
हम्म।
और हम लोग एक ये भी महसूस करते हैं कि जिन क्षेत्रों में आज जो पचास साल पीछे चल रहे हैं शहरी क्षेत्रों की तुलना में, यहाँ पर विकास क्यों नहीं हुआ, यहाँ पर सरकार की योजनाएं क्यों नहीं पहुँची। आज़ाद भारत में सत्तर साल बाद भी आज भी आदिवासी इलाके इतने पिछड़े क्यों।
तो कहीं ना कहीं एक ट्राइबल लीडरशिप की जो कमी महसूस करता था, तो मुझे लगा कि क्यों ना हम जैसे पढ़े लिखे युवा अगर पॉलिटिक्स में जाएंगे और उनकी आवाज़ बनेंगे, उन क्षेत्रों के जो मुद्दे हैं उनकी आवाज़ उठाएंगे, तो उनका समाधान एक राजनीति के माध्यम से एक विधानसभा या लोकसभा में पहुंचकर उठाए।
हम्म।
तो यही सोच के मेरा सपना रहा है कि आदिवासी इलाकों में शिक्षा, स्वास्थ्य जैसी बुनियादी सुविधाओं को बेहतर बनाया, आदिवासी क्षेत्रों में बेरोजगार युवाओं को रोजगार कैसे दिलाया जाए, तो उसके लिए पॉलिटिक्स का रास्ता चुना।
डॉक्टर साहब, Madhya Pradesh जहाँ पे इलेक्शंस होने वाले हैं, यहाँ पर there are 82 reserved seats, उसमें से इन विधानसभा, उसमें से 35 for scheduled caste and 47 for scheduled tribe. Out of these 230 जो नंबर है उसमें 82 is a very significant number. As a prominent member of the tribal community of Madhya Pradesh, आप हमें समझाइए that what does politics, what does राजनीति mean for the tribal community?
जब से Madhya Pradesh Chhatisgarh से अलग हुआ, Madhya Pradesh और Chhatisgarh जब एक राज्य हुआ करता था तो सत्तर ट्राइबल कम्युनिटीज़ इस पूरे प्रदेश में निवास करती थी।
Hmm hmm
अभी प्रेजेंट में 47 के लगभग ट्राइबल कम्युनिटीज़ है Madhya Pradesh में।
hmm hmm
तो Madhya Pradesh देश में सबसे बड़े आदिवासियों की संख्या वाला, आबादी वाला प्रदेश है, और इतनी बड़ी संख्या होने के बावजूद भी यहाँ पर एक ट्राइबल लीडरशिप की जो कमी हमें महसूस होती रही है।
hmm हम्म
आज कहीं ना कहीं यहाँ पे ट्राइबल लीडरशिप को कहीं ना कहीं Madhya Pradesh में कोई भी राजनीतिक दल हो अनदेखा किया है।
क्यों किया है?
अब ये तो राजनीति पॉलिटिक्स समझ सकते हैं कि क्यों किया गया है और किया गया है, अगर अनदेखा किया गया तो कहीं ना कहीं इस लोकतंत्र में उनकी भूमिका को कहीं ना कहीं दबाने का प्रयास किया गया है राजनीतिक दलों के माध्यम से।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम चाहते हैं कि आज देश का एक सबसे बड़ा आदिवासी बहुल्य वाला प्रदेश है और यहाँ पे ट्राइबल लीडरशिप को फ्रंट लाइन की लीडरशिप में मौका मिलना चाहिए।
हम्म हम्म
और आज भी Madhya Pradesh जैसे आदिवासी बहुल्य राज्य में जहाँ पर सबसे ज़्यादा संख्या में एनसीआरबी के आंकड़े जो हाल ही में जारी हुए वो ये बताते हैं कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा शोषण आदिवासियों के ऊपर होता है, सबसे ज़्यादा बेटियाँ, आदिवासी बेटियाँ गायब हो जाती है, सबसे ज़्यादा जेलों में आदिवासियों की संख्या है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं आदिवासियों की लीडरशिप, सशक्त लीडरशिप का नहीं होना भी एक प्रमुख कारण रहा है।
हम्म
और आज Madhya Pradesh जैसे आदिवासी बहुल्य स्टेट में हम चाहते हैं कि Madhya Pradesh में यूथ लीडरशिप को मौका मिले, जो कमी हम लोग महसूस करते थे।
हम्म हम्म
और कहीं ना कहीं आज भी आदिवासियों की आवाज़ Madhya Pradesh में दबाई जा रही है, आज भी आदिवासी बेटियों के साथ बर्बरता बरती जा रही है। तो ये जो एक आदिवासी बहुल्य स्टेट होने के कारण आज इनकी संख्या तो बहुत है, लेकिन इनके मुद्दों को हमेशा अनदेखा किया गया, इनकी आवाज़ को हमेशा दबाया गया।
हम्म
आज शेड्यूल फाइव, शेड्यूल सिक्स जैसे प्रोविजंस दो कॉन्स्टिट्यूशन में ट्राइबल कम्युनिटी को विशेष राइट्स देने की बात करते हैं, लेकिन कभी भी राज्य सरकारों ने इन मुद्दों को लेकर कभी भी सदन के भीतर न तो रेगुलेशन बना पाए और ना ही उन पे काम किया।
हम्म
और यही नतीजा इस यही कारण है कि आज Madhya Pradesh में आदिवासी युवा बेरोजगारी के लिए दर दर भटक रहा है, आदिवासी बेटियां गुजरात पलायन कर रही है। तो एक गंभीर विषय है एक लीडरशिप का, ट्राइबल लीडरशिप का, और उसकी भरपाई करने के लिए भी जयस जैसे संगठन आज मैदान में है।
ट्राइबल लीडरशिप ना होने के कारण इज़ that a reason क्यों आदिवासी जो है वो नक्सल्स की तरफ ज़्यादा उनका झुकाव रहा है?
देखिए, आदिवासी आज भी आदिवासी वर्ग में अशिक्षा एक बहुत बड़ा रीजन है और बड़ी आसानी से आदिवासियों को, जो अशिक्षित आदिवासियों को गुमराह कर दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
अगर हम तो चाहते हैं कि आदिवासी इलाकों में शिक्षा बेहतर हो, पढ़े लिखे आदिवासी युवा, 80% ट्राइबल अभी भी एट्थ क्लास के बाद ड्रॉप आउट हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
सरकार आदिवासियों को हमेशा नक्सल से जोड़ के देती है। आदिवासी समाज प्रकृति पूजक समाज है, ये भोला भाला समाज है, चरित्रवान समाज है, लेकिन इस समाज के ऊपर हमेशा कहीं ना कहीं इसको बदनाम करने के लिए नक्सलवाद से, उग्रवाद से या अलगाववाद से इस समाज को जोड़ा गया है।
हम्म।
हम तो चाहते हैं राज्य सरकार चाहे केंद्र सरकार वास्तव में इनकी मंशा आदिवासियों की विकास के लिए अगर है, आदिवासियों के आदिवासियों को उनको अधिकार देने के प्रति है, तो जिस गंभीरता के साथ इस लोकतंत्र में राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार को काम करना चाहिए था, आज कहीं ना कहीं सरकारें योजनाएं तो बना रही, लेकिन वो योजनाएं आदिवासी इलाकों में अंतिम पंक्ति में खड़े वर्ग के आदिवासी तक नहीं पहुंच रही।
हम्म। हम्म। तो Madhya Pradesh में कहा जाता है कि अ, 82 विधानसभा सीट्स में से 40 पर अ, आपका बोलबाला है। पिछली बारी आप congress की टिकट पे अ, आप लड़े थे, इस बार किस तरफ इंक्लाइंड है आप?
जी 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 देखिए, जो जयस संगठन है Madhya Pradesh में सिर्फ 40 नहीं लगभग 100 सीटें ऐसी है जहां पर आदिवासी बहुल्य सीटें हैं, 47 रिजर्व सीटें हैं और बाकी ऐसी सीटें हैं जहां पर 50,000 से 80,000 आदिवासी वोटर्स है, तो वहाँ पर जयस का प्रभाव है, इसमें कोई दो मत नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
और जयस ने जब से जयस जय आदिवासी युवा शक्ति संगठन जैसे यु, के युवा राजनीति के मैदान में युवाओं को प्रेरित कर रहे हैं आने के लिए, तब से एक राजनीतिक जन जागरूकता भी आई समाज में। पिछले पंचायत चुनाव में ज़्यादातर सरपंच के सीटों पर हमारे नए युवा जयस से जुड़े हुए युवा सरपंच का चुनाव जीते, जिला पंचायत में जयस के युवा जीते, जनपद पंचायत में जयस के युवा जीते।
हम्म। हम्म।
और स्थिति ये है कि पीछे हाल ही में जो पंचायत चुनाव है कम से कम 1000 से ज़्यादा युवा सरपंच जयस के बने। तो ये ये युवाओं में जो राजनीति के प्रति एक जो सकारात्मक जो नज़रिया आया है, राजनीति के प्रति एक सोच बनी है और इस लोकतंत्र में भागीदार बनकर इस अंतिम पंक्ति में खड़े वर्ग के लोगों का विकास करने की उनके अंदर प्रेरणा आई, तो कहीं ना कहीं जयस जैसे संगठन उनके लिए।
पर Madhya Pradesh में traditionally it's Congress versus BJP.
जी।
अब भीम आर्मी भी आ रही है और जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स की जो कम्युनिटीज़ हैं वो अट्रैक्ट हो रही हैं भीम आर्मी के आइडियोलॉजी से। तो आप बताएंगे हमें that what is the impact?
देखिए, Madhya Pradesh में ये बात आपकी सत्य है कि ट्राइबल जो वोटर्स रहे हैं, रहा है, ट्राइबल कम्युनिटीज़ का झुकाव congress की तरफ रहा है और अभी भी है।
Hmm. Hmm.
बशर्ते जो नए युवा, पढ़े लिखे युवा आज पॉलिटिक्स की ओर एक उम्मीद भरी नज़रों से देख रहे हैं, वो भी चाहते हैं कि आज उनके कम्युनिटी से 47 रिजर्व विधायक तो विधानसभा में जा रहे हैं, लेकिन जिन मुद्दों के लिए उनको विधानसभा के भीतर लड़ाई लड़नी चाहिए, चाहे शेड्यूल 5 हो, शेड्यूल 6 हो, चाहे फॉरेस्ट राइट एक्ट हो, चाहे उनके जल जंगल ज़मीन के इश्यूज़ हो, उनके लिए जो आवाज़ उठनी चाहिए वो कहीं ना कहीं विधायकों के माध्यम से नहीं उठाई जा रही है। और यही रीज़न है कि नए युवा, पढ़े लिखे युवा आज पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं। congress से ये, ये वर्ग इंदिरा गांधी के समय से जुड़ा हुआ है।
Hmm.
इंदिरा गांधी जी ने आदिवासियों की ज़मीन बचाने के लिए कानून बनाए हैं। वो आदिवासी समाज आज भी उनका आभारी है और आज भी उनका झुकाव congress की तरफ ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं congress के प्रति झुकाव ज़रूर रहा है, लेकिन अब congress के प्रति भी झुकाव झुकाव हमेशा बना रहे, उसके लिए congress को भी युवाओं से को जोड़ने के लिए कहीं ना कहीं कोशिश करनी चाहिए।
Hmm.
जैसे उदाहरण के तौर पे पिछले विधानसभा चुनाव में rahul gandhi जी ने जयस से जुड़े एक युवा को, पढ़े लिखे युवा को विधानसभा का चुन टिकट दिया और आज उनके बदौलत आज Madhya Pradesh की विधानसभा में आदिवासियों की जो आवाज़, प्रदेश के लगभग 2 करोड़ आदिवासियों की आवाज़ उठाने का मुझे अवसर मिला।
Hmm.
आज पेसा कानून, आज Madhya Pradesh की shivraj singh chouhan सरकार पेसा कानून लाई तो ये जयस संगठन के बदौलत लेके आई। आज 5वीं अनुसूची, 6वीं अनुसूची की बात करने लगे थे जयस संगठन के कारण। आज टंटिया भील हो, चाहे बिरसा मुंडा जयंती हो, चाहे टंटिया भील गौरव दिवस हो, बिरसा मुंडा गौरव दिवस हो, आज जयस जैसे संगठन के से प्रेरित होकर राजनीतिक पार्टियां आज आदिवासी क्रांतिकारियों का सम्मान दे रही है।
Hmm. तो shivraj chouhan ने जो पंचायत एक्ट वो लेके आए थे, तो ये जल, जंगल और ज़मीन, ये जो तीन मुद्दे हैं ट्राइबल कम्युनिटी के, क्या उनके ये जो लॉज लेके आए हैं उससे बेनिफिट्स मिले हैं टू द ट्राइबल कम्युनिटीज़?
जी। जी। देखिए, पेसा कानून जब 1996 में संसद में पास हुआ था तो उस समय ग्रामों को स्वशासन देने की बात की गई थी, उनको संसाधनों पे उनके अधिकार देने की बात की गई थी।
हम्म। हम्म।
Madhya Pradesh सरकार ने संसद में कानून पास होने के 25 साल बाद पेसा नियम 2022 बनाए, लेकिन इन नियमों में ग्राम सभाओं को संसाधनों पे अधिकार नहीं दिया गया।
हम्म।
आदिवासियों को उनकी परंपराओं, रूढ़ियों की संरक्षित करने की बात कही गई थी, लेकिन पेसा नियम 2022 में आज भी आदिवासियों की कौन सी परंपराएं, कौन सी रूढ़ियां संरक्षित रहेगी, नहीं रहेगी, इस पे कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं किया गया।
हम्म।
गांव की सीमाओं के भीतर जो जंगल क्षेत्र है उन पे आदिवासियों का क्या अधिकार होना चाहिए इसमें स्पष्ट नहीं किया। तो पेशा नियम तो बनाए shivraj singh chouhan सरकार ने, लेकिन जो परिकल्पना मूल कानून में की गई थी उन्नीस सौ छियानवे के पेशा नियम, पेशा कानून दो हज़ार उन्नीस सौ छियानवे के, तो वो कहीं ना कहीं शिवराज सरकार आदिवासियों को देने में नाकामयाब रही है।
हम्म।
उन्होंने सदन के भीतर स्वीकार किया कि हम इनमें संशोधन करेंगे, लेकिन कब संशोधन करेंगे।
हम्म।
आज आदिवासियों को जेलों में डाला जा रहा है, जंगल में शहद लेने जाता तो जेल में डाल दिया जाता है। आज Madhya Pradesh में तीन सौ से छः सौ ऐसे केस हैं जो मछली पकड़ने गए, पाँच सौ ग्राम मछली पकड़े और उनको जेलों में डाल दिया गया। तो पेशा नियम सरकार ने बनाया, लेकिन जो अधिकार पेशा नियम दो दो हज़ार बाईस में देने चाहिए थे, Madhya Pradesh के आदिवासियों को शिवराज सरकार देने में असफल रही है।
तो ये शोषण हो रहा है आपके हिसाब से?
बिल्कुल बिल्कुल Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी सरकार के शासन में पिछले बीस सालों से जो शोषण हुआ है, ये Madhya Pradesh आज़ादी के बाद एक मेरे ख्याल से ये सबसे बड़ा रिकॉर्ड है कि आज जेलों में हमारे आदिवासी भाई छोटे-छोटे मामलों में जेलों में डाल दिया गया।
हम्म।
आज Madhya Pradesh की जेलें आदिवासियों से भरी पड़ी है। शराब के मामले में, ज़मीन के मामले में, चाहे सर, shivraj singh chouhan सरकार चाहती तो पिछले दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव से पहले घोषणा करी थी कि आदिवासियों के ऊपर मामले, दर्ज मामले, छोटे-मोटे मामले हम वापस लेंगे। सरकार बनी, shivraj singh chouhan सरकार बदल गए।
हम्म।
shivraj singh chouhan सरकार की कथनी और करनी में एक बड़ा अंतर रहा है। अभी पेशा समन्वय की भर्ती की गई थी, भारी भ्रष्टाचार किया गया। जो आरएसएस बीजेपी से जुड़े हुए उन्हीं लोगों को पेशा समन्वयक पिछले दरवाजे से भर्ती कर दी। हमने विधानसभा में आवाज़ उठाई लेकिन सरकार ने नहीं सुनी। अभी हाल ही में पटवारी भर्ती में एक बड़ा भर्ती घोटाला हुआ, एक ही कॉलेज से दस लोगों को सिलेक्ट कर लिया। तो भारतीय जनता पार्टी विकास के सपने जरूर दिखाती रही है, गाँव की बात करती रही है, लेकिन हकीकत में सरकार गाँव तक नहीं पहुंची, नहीं उनकी योजनाएं पहुंची है।
तो अगर congress की सरकार आती है तो वो क्या अलग कर रही है, वो क्या प्रॉमिस कर रही है, क्या वायदे कर रही है ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लिए?
देखिए, congress की सरकार अब कौन से वादे करेगी तो अभी उनके घोषणा पत्र में आने वाले वक्त में पता चलेगा।
हम्म।
लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि अगर Madhya Pradesh में congress की सरकार आती तो कम से कम जो आदिवासी इस प्रदेश का जल जंगल जमीन के लिए लड़ाई लड़ रहा है, उनको जमीन के अधिकार चाहिए। आज बड़ी संख्या में Madhya Pradesh के आदिवासियों को विस्थापित किया जा रहा है। प्रदेश में दो सौ से तीन सौ ऐसे आदिवासी गांव हैं जिनको विस्थापित किया जा रहा है विभिन्न परियोजनाओं के नाम पर। बांध परियोजना हो, चाहे वाइल्ड लाइफ प्रोजेक्ट सेंचुरी हो, चाहे टाइगर रिजर्व हो, चाहे और भी जो सरकार की परियोजनाएं हैं, विनिवेश क्षेत्र के नाम पे हमारे बदनावर।
तो कॉम्पेंसेशन नहीं मिलता,
कंपनसेशन का सवाल नहीं है। आज आदिवासी गांवों का विस्थापन सिर्फ कंपनसेशन से उनकी भरपाई नहीं हो सकती है।
फिर क्या करें?
आदिवासी जंगलों में रहने वाला, पीढ़ी दर पीढ़ी उस प्रकृति के साथ सामंजस्य बनाकर रहने वाला, आज उस स्पेसिफिक क्षेत्र से उसकी भाषाएं जुड़ी हुई है, उसकी परंपराएं जुड़ी है, उसकी रीति रिवाज जुड़ी हुए है, जो आ, आ, आप कंपेंसेशन कितना भी दे दोगे, इंदौर भोपाल जैसे शहर में उनको फ्लैट बना के आप दे देंगे, लेकिन क्या उनकी भाषाएं वहाँ सुरक्षित रहेगी, संरक्षित रहेगी? सवाल, क्या वो अपने गाय भैंस बैल बकरी जो पालते शहर में रह सकते हैं? तो आदिवासी समाज के लिए एक अस्तित्व बचाने का एक चैलेंज है।
तो क्या कर सकते हैं आप बताइए?
विकास, देखिए हम चाहते हैं कि सरकार विकास करे,
अब हर वक्त तो वो जंगल में तो नहीं रह सकते ना, कभी ना कभी तो बाहर निकलना पड़ेगा ना।
बिल्कुल। देखिए हम चाहते हैं कि सरकार विकास करे, लेकिन ऐसा विकास भी नहीं करे कि जिनकी, जिस विकास की नींव की कब्र आदिवासियों की कब्र पे खोदी जाए।
हम्म हम्म।
हम चाहते हैं कि सरकारें आदिवासियों के साथ सामंजस्य बनाएं, उन छोटी-छोटी ऐसी योजनाएं परियोजनाएं बनाएं जिससे आदिवासियों का विस्थापन न हो। आदिवासी अपने, देखिए उसके लिए सरकार प्लान करे।
बताइए क्या बना सकते हैं?
आज सरकार ने एक बसनिया बांध बनाया मंडला डिंडोरी में, उसमें कम से कम साठ से सत्तर आदिवासी गांव स्थापित हो रहे हैं।
हम्म
तो क्या सरकार छोटे-छोटे बांध नहीं बना सकती है?
हम्म।
सरकार बना सकती है, लेकिन सरकार का उद्देश्य आदिवासियों की ज़मीन छीनना रहा है। अगर आदिवासियों की ज़मीन छीनेंगे तो आदिवासी कहाँ जाएंगे, कहाँ रहेंगे? और आदिवासियों का एक, एक नेचर है। आज ये जंगलों में अभी
तो विकास उद्देश्य नहीं है, जमीन छीनना उद्देश्य है।
बिल्कुल बिल्कुल सरकारों का उद्देश्य,
तो जब फ्लाईओवर बनता है या फिर कोई बांध बनता है, डैम बनता है, इन सब में या फिर वाइल्ड लाइफ रिजर्व बनता है, तो इसमें कोई विकास नहीं है, सिर्फ ज़मीन छीनना एक उद्देश्य था।
देखिए आज विकास हो लेकिन आदिवासी गांवों को ख़त्म करके विकास, आज टाइगर रिजर्व आप, आप मतलब टाइगर के लिए आप आदिवासी गांवों को ख़त्म कर, आदिवासियों का वजूद मिटा देना, तो क्या इस लोकतंत्र में इस देश की सरकारों के लिए आदिवासी से ज़्यादा महत्वपूर्ण टाइगर हो गया है?
हम्म हम्म।
क्या इस देश में इस
आदिवासियों के लिए ही टाइगर महत्वपूर्ण है ना। आदिवासी जो है जंगल में रहता है, they they value wild life, don't they?
आज देखिए आदिवासी तो इस जंगल में हजारों सालों से रहता हुआ है, टाइगरों के साथ सामंजस्य बना के रह रहा है, लेकिन उन टाइगर को बचाने के नाम पर आदिवासियों को ख़त्म कर देना, उनको उजाड़ देना कहाँ तक उचित है?
Hmm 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 hmm
आदिवासी तो जंगलों के साथ सामंजस्य बना के रखा है, उन्होंने जंगलों को बचा के रखा है। आज सरकारें उलट आदिवासियों के ऊपर आरोप लगा रही है कि जंगल कटाई कर रहे हैं आदिवासी।
hmm. आप शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी के एक प्रोमिनेंट लीडर हैं। पार्लियामेंट में काफ़ी सारे सीट्स रिजर्व होते हैं शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, लेकिन अ, ऐसा भी देखने को मिला है कि जो इलेक्ट होके आते हैं वो अपने कम्युनिटी के लिए ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते हैं। वो इलेक्ट होके आते हैं, उसके बाद वो पीढ़ी दर पीढ़ी उन्हीं के ख़ानदान के लोग फिर दे गेट इलेक्टेड। ये नॉर्मल सीट्स में भी होता है, लेकिन you feel bad when it happens to scheduled caste and scheduled tribe because reserved किया हुआ है उनके लिए seat. So where do you feel is the, the problem in this?
देखिए ट्राइबल पॉलिटिक्स में पिछले साठ से सत्तर साल का हम पॉलिटिकल हिस्ट्री देखेंगे ट्राइबल पॉलिटिक्स में तो ये बात सत्य है कि आदिवासी ट्राइबल कम्युनिटी में राजा का बेटा राजा बनेगा, वही नेता बनते रहे हैं।
हम्म। हम्म।
नए युवाओं को, पढ़े लिखे युवाओं को मौका नहीं मिला है।
हम्म।
और ये बेडलक रहा है ट्राइबल पॉलिटिक्स का कि आज भी जयपाल सिंह मुंडा जी जैसे लीडर, उनके जैसी बात रखने वाले, उनका पक्ष रखने वाले संसद के भीतर हो चाहे विधानसभाओं के भीतर हो, किसी भी राज्य में या संसद के भीतर आज आदिवासियों की आवाज़ जो मजबूती के साथ उठनी चाहिए थी इस लोकतंत्र में, कहीं ना कहीं नहीं उठी।
हम्म। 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 हम्म।
और राजनीतिक पार्टियों ने हमेशा चाहा कि ऐसे ट्राइबल लीडर ही आगे आए जो उनकी हाँ में हाँ मिलाते रहे, उनके नीचे काम करते रहे।
हम्म।
लेकिन अब वक्त आ गया है कि ट्राइबल पॉलिटिक्स में बदलाव होना चाहिए, नए युवा, पढ़े लिखे युवाओं को आगे आना चाहिए और जैस जैसे संगठन उसी के लिए काम कर रहे हैं हम लोग।
हम्म।
आज हमने मजबूती के साथ विधानसभा में Madhya Pradesh के आदिवासियों को पक्ष रखा, हमने सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछने का एक जो रिकॉर्ड बनाया है Madhya Pradesh की विधानसभा में। तो हमारा मेन मकसद यही है कि आदिवासियों का पक्ष मजबूती के साथ सदन के भीतर उठना चाहिए और सरकारों को जो पिछले सत्तर सालों से आदिवासियों के साथ, इस समाज के साथ अन्याय हुआ, शोषण हुआ, वो उस शोषण से मुक्ति दिलाने वाले लीडर चाहिए आज समाज को।
हम्म। हम्म। तो ट्राइबल कम्युनिटी के साथ जो पॉलिटिकल अवेयरनेस है वो है कि नहीं है, या फ्रस्ट्रेशन है सिर्फ?
देखिए, अभी तक अभी तक अभी तक ट्राइबल पॉलिटिक्स में विधायक बनाने के लिए पार्टियों को या समाज को लीडर ढूंढना पड़ते थे, लेकिन ये जय संगठन आज से दस साल पहले आया है दो हज़ार सोलह मई दो हज़ार तेरह से।
हम्म।
और जब जब से संगठन आया तो इसने ग्राउंड लेवल पर युवाओं को राजनीति के प्रति एक अवेयरनेस जगाने का जो काम किया है, युवाओं में राजनीति के प्रति एक जुनून पैदा करने का काम किया है कि हमने आज भी तक देश में जो अलग अलग आदिवासी संगठन काम कर रहे हैं, जल जंगल ज़मीन की लड़ाई लड़ रहे हैं, अभी तक ये लड़ाई पिछले सत्तर सालों से चली आ रही थी। हमने कहा कि तीर, बंदूक और तलवार से हम ये लड़ाई नहीं लड़ सकते इस लोकतंत्र में। युवाओं को हमने कहा है कि इस लोकतंत्र में हम चुनाव लड़ें और चुनाव लड़कर सदन के भीतर जाएं, चाहे वो सदन विधानसभा का हो चाहे लोकसभा का हो, और वहाँ जाकर हम अपनी बात रखेंगे, मजबूती के साथ अपना पक्ष रखेंगे।
हम्म। हम्म।
डॉक्टर Hiralal Alawa दो हज़ार चुनाव दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में ऐतिहासिक मतों से उनचालीस हज़ार पाँच सौ मतों से जीत कर जब सदन के भीतर आदिवासियों का पक्ष रखा तो आदिवासी समाज के युवाओं में जन जागरूकता आई कि ये लड़ाई ऐसे भी लड़ी जा सकती है, अपना पक्ष दमदारी के साथ इस लोकतंत्र में हम रख सकते हैं और हमारे अधिकार हासिल किए जा सकते हैं।
हम्म।
तो आज राजनीतिक जनचेतना आदिवासी समाज में जगी है और निश्चित ही इस विधानसभा चुनाव के 2023 में Madhya Pradesh में कई नए युवा विधानसभा के सदन के भीतर पहुंचेंगे।
हम्म। अ, क्या ये बात सही है कि अ, आनंद राय जी ने आपको कन्विंस किया था पॉलिटिक्स में आने के लिए?
देखिए, आनंद राय जी हमेशा आदिवासियों से जुड़कर जयस के संबंध में उन्होंने मुख्य धारा के पॉलिटिक्स में एक भ्रम पैदा करने का काम किया था।
हम्म।
डॉक्टर आनंद राय जी 2018 के विधानसभा चुनाव से छः महीने पहले जयस के कार्यक्रमों में शामिल होना इन्होंने शुरू किया था। इससे पहले इन्होंने इनका जयस से कोई दूर दूर तक नाता नहीं था। ये संगठन 2013 से फेसबुक महापंचायत जब 16 मई 2013 को बड़वानी से शुरू हुआ था और ये लगातार ये संगठन काम कर रहा है। डॉक्टर आनंद राय जी का जयस में एक सलाहकार की भूमिका में जरूर थे, लेकिन जयस के लीडर नहीं हो सकते वो कभी, क्योंकि जयस स्वतंत्र लीडरशिप की बात करता है, ट्राइबल लीडरशिप की बात करता है।
हम्म।
जयस ने आदिवासी समाज के पढ़े लिखे युवाओं को कमान सौंप के रखी है लीडरशिप के लिए।
हम्म।
तो डॉक्टर आनंद राय की भूमिका जयस में बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपने तरीके से जयस को का रिप्रेजेंटेशन देने की बात करी है, तो कहीं ना कहीं वो गलत है। और वो हमारे संगठन से हमने उसको कई दिनों से उसको जयस संगठन से हमने इसीलिए उससे दूरी बनाई इस संगठन ने, क्योंकि जयस आदिवासी युवाओं की लीडरशिप की बात कर रही है।
हम्म।
डॉक्टर आनंद राय जी जयस में सलाह दे सकते थे, लेकिन उन्होंने जयस का सर्वा सर्वा बन सर्वे सर्वा बनने की कोशिश की, तो उसको जयस ने सिरे से नकारा है और आज वो उनके हाल पे है।
हम्म। बहुत से लोग कहते हैं कि जिस तरह केजरीवाल जी अन्ना हजारे से दूर हो गए, उसी तरह आप आनंद राय जी से दूर हो गए। पैरेलल्स ड्रॉ करते हैं?
देखिए देखिए डॉक्टर आनंद राय का जयस में कोई भूमिका नहीं था, न है न आगे रहेगा।
नहीं। हम्म।
ये संगठन स्वतंत्र युवाओं का बना हुआ संगठन है, ये ताकतवर संगठन है।
हम्म। हम्म।
डॉक्टर आनंद राय के जाने आने से हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
कई लोग गए आए, इस संगठन को कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने वैचारिक रूप से युवाओं को तैयार किया है और इस संगठन के युवाओं में जयस के प्रति आज भी इतनी दीवानगी है कि डॉक्टर हीरा अलावा भले मनावर विधानसभा, धार जिले की मनावर विधानसभा से है, लेकिन आज भी डिंडोरी चले जाएं तो वहाँ पे हज़ारों की संख्या में युवा एकजुट होते हैं।
हम्म।
हमने युवाओं में उनके उनको हक और अधिकार के प्रति लड़ना सिखाया है, उनको राजनीति के प्रति उनको अवेयर किया है।
हम्म।
हमने उनके जल जंगल जमीन की लड़ाई सदन के भीतर लड़ी है। उनके विस्थापन के मुद्दे हो, शेड्यूल फाइव के मुद्दे हो, शेड्यूल सिक्स के मुद्दे हो, पेशा का मुद्दा हो, या आदिवासी फ्रीडम फाइटर टंटिया भील का मुद्दा हो, चाहे हमारे क्रांतिकारी अन्य क्रांतिकारियों के मुद्दे हो, तो हमने लड़ा है उनके लिए, उनका उनके दिलों में जगह बनाई है। डॉक्टर आनंद राय कभी नहीं बना सकता है। अब ये डॉक्टर आनंद राय जयस के प्रति उनकी सोच जो भी रही हो, थोड़े दिन पहले उन्होंने बी आर एस ज्वाइन करी, गुलाबी गमछा डाल लिया उन्होंने, तो, तो वो तो जयस का पीला गमछा छोड़ चुके हैं, उनको तो पीला गमछा डालने में शर्म आने लगी है आजकल।
हम्म।
जब तक जयस में उनको स्वार्थ था, स्वार्थ खत्म हो गया, बी आर एस में गुलाबी गमछे में शामिल हो गए, तो उनका जयस से कोई रोल नहीं है आज की तारीख।
अब जो ऑपोजिशन का एक गुट बना है I N D I A, अभी तो कोई एजेंडा तय नहीं हुआ, कोई प्रोग्राम बना नहीं है। क्या आपने ट्राइबल कम्युनिटी की रिप्रेजेंटेशन की है इनको कि आ, उनका जो मैनिफेस्टो बनेगा या फिर कोई प्रोग्राम्स बनेगा उसमें ट्राइबल्स के हक के बारे में कुछ हो, उसमें कुछ पहल हुई है अभी?
नहीं, अभी हम लोग का I N D I से कोई पहल नहीं करी है।
हम्म।
देखिए, जयस संगठन अपने मुद्दे अपने एजेंडे के लिए,
पर आप तो congress में भी तो हैं।
हमारा संगठन जो है, डॉक्टर Hiralal Alawa congress से एमएलए हैं, इसमें कोई डाउट नहीं।
हम्म। हम्म।
rahul gandhi जी ने टिकट दिया, इसमें कोई डाउट नहीं।
हम्म।
लेकिन जो जयस संगठन है, जयस संगठन के ऊपर ये आरोप भी लगाता रहा, लगता रहा कि ये congress का डीएनए है। देखिए, जयस की विचारधारा से congress सहमत हो सकती है। जयस की विचारधारा एक स्वतंत्र विचारधारा है। जयस संवैधानिक मूल्यों के लिए, संवैधानिक हक और अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ता है और हम अपना पक्ष कमलनाथ जी के सामने रखते हैं। और कमलनाथ जी जो सही बातें हैं, जो युवाओं को नेतृत्व देने की बात है, उसको स्वीकार करते हैं। तो अब ये बातचीत का एक माध्यम हो सकता है। जयस एक स्वतंत्र संगठन है और उस स्वतंत्र संगठन में हम भी जुड़े हुए हैं।
पर टिकट तो आपको congress से मिला था ना?
देखिए, जयस सामाजिक संगठन है, जयस कोई राजनीतिक पार्टी नहीं है।
पर आप हैं राजनीति में।
डॉक्टर Hiralal Alawa तो अब congress का एमएलए हैं, तो राजनीति में है ही, इसमें कोई डाउट नहीं है, है ना।
हाँ। हम्म।
लेकिन हमारा संगठन तो एक सामाजिक संगठन है ये। अब ये संगठन आने वाले समय में अब अगर पूछना चाह रहे हैं कि ये संगठन का झुकाव क्या रहेगा, तो ये तो वक्त तय करेगा। congress पार्टी
ज्यादा वक्त नहीं है, बस दो तीन महीने रहते हैं अब।
बस दो तीन महीने का ही खेल है मैडम, आने वाले समय में धीरे धीरे पत्ते खुलते जाएंगे।
किस तरफ झुकाव हो रहा है आपका?
देखिए, झुकाव स्पष्ट है। आज जयस congress के congress के पक्ष में झुकाव है उनका।
अभी तो है।
अगर congress बात सुनती है, उनकी बात मानती है, युवाओं को मौका देती है, तो बिल्कुल congress के पक्ष में।
हम्म। मतलब कौ, कौन टिकट ज्यादा देगा उसकी तरफ आप झुकेंगे?
देखिए, झुकाव ज़्यादा टिकट की बार्गेनिंग नहीं है। देखो, मुद्दों की लड़ाई है हमारी। आज भारतीय जनता पार्टी के
तो अगर बीजेपी कहती है आपको हम दो टिकट देंगे या पंद्रह टिकट देंगे, आ, और आ, अगर congress कहती है आपको तीस टिकट देंगे, दोनों आ, में से आप किसको चुनेंगे?
देखिए, हमारी पहली देखिए टिकट, हमारी लड़ाई टिकट की नहीं है, हमारी लड़ाई मुद्दों की है।
जो ज्यादा टिकट देंगे ना।
शेड्यूल फाइव को लेके नहीं, देखिए, हम मेरा मकसद जब विधानसभा के लिए विधायक बनने के लिए बनकर आया हूँ, तो मेरा मकसद विधायक बनने के साथ में जो हमारे मुद्दे थे, शेड्यूल फाइव की लड़ाई हमने हमेशा लड़ी।
मुद्दे तो टिकट से ही उठेंगे ना।
अब बीजेपी शेड्यूल फाइव को लेकर सहमत होती है, congress होती है, आने वाला वक्त तय करेगा। आज आदिवासी क्षेत्रों में जंगलों पे अधिकार चाहिए, कम्युनिटी राइट्स है। Madhya Pradesh जैसा सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र है जिस राज्य में, आज Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 20 सालों से कम्युनिटी राइट ट्राइबल को नहीं दिया।
हम्म।
तो अब दो महीने के भीतर क्या सवाल बीजेपी देने के लिए तैयार है, तो ये आने वाला वक्त तय करेगा। देखिए, मुद्दे बीजेपी के, सरकार इनके पास है, इनके पाले में गेंद है। अब ये चाहे तो आदिवासियों की जयस की जो मांगे हैं वो पूर्ण करे, जयस की शेड्यूल फाइव इम्प्लीमेंट करे, कमी सामुदायिक वन अधिकार आदिवासियों को दे और आदिवासियों को जो जेलों में बंद है छोटे मोटे मामलों में उनको बाहर निकाले।
कौन सी मांगे हैं आपकी? हम्म। अब ये दो महीने में तो हो नहीं सकता ना।
अब तो नहीं हो सकता तो फिर बीजेपी का तो मुझे लगता नहीं कि कुछ हो सकता है।
तो फिर आपका झुकाव congress की तरफ ज्यादा है मतलब?
बिल्कुल बिल्कुल।
जी। और आ, कितनी आ, टिकट्स चाहते हैं आप, कितनी सीटें चाहते हैं और कितने टिकट्स चाहते हैं congress की तरफ से?
देखिए, टिकट की नहीं, मैं बता रहा हूँ, टिकट देखिए, टिकट हम तो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को मिले मौका और मैक्सिमम युवाओं को टिकट मिले, क्योंकि देखिए हम हमने सौ अस्सी से सौ सीटें ऐसी चयनित की थी जिसमें आदिवासी बहुल्य सीट प्रभाव है, जिनका प्रभाव है, फोर्टी सेवन तो हमारी रिजर्व है।
क्योंकि जब तक आप बताएंगे नहीं कि हाँ। हम्म, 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 हम्म। हम्म।
तो अब कितनी मैक्सिमम सीटें पर हमारे युवा विधानसभा में पहुंच सकते हैं, हम उस पर काम कर रहे हैं। अब इनको तय करना है कि हमारे कितने युवाओं को मौका देना चाहेंगे।
बार्गेनिंग चल रही है आपकी उनके साथ कि बीजेपी के साथ, किसके साथ बात चल रही है आपकी?
देखिए बार्गेनिंग बार्गेनिंग तो देखिए बार्गेनिंग वाली स्थिति में हम लोग नहीं, हम तो लड़ने वाली स्थिति में हैं।
हम्म। हम्म।
हमने तो लड़ने की तैयारी की है।
हम्म।
अब ये अब इनको क्या लगता है कि जयेश को लेके इनका क्या विचार है, क्या सोच है, इनकी क्या इनकी विचारधारा जयेश को एक्सेप्ट करेगी, क्योंकि आदिवासी युवाओं का संगठन है ये, स्वतंत्र रूप से हमने जल जंगल जमीन की लड़ाई हमने फ्रंट लाइन में लड़ी है। तो सवाल congress और बीजेपी का है, तो दोनों पार्टियां जयेश को किस नज़रिए से देखती है, ये वाला वक्त तय करेगा।
तो ट्राइबल एस्पिरेशंस जो हैं वो आप क्या समझते हैं कि rahul gandhi ज़्यादा समझते हैं या नरेंद्र मोदी ज़्यादा समझते हैं?
क्योंकि देखिए rahul gandhi जी ट्राइबल को लेके उनकी सोच बहुत अच्छी है। उन्होंने कहा कि आदिवासी इस देश का मालिक है, लेकिन यही बात अगर हम नरेंद्र मोदी जी की तरफ से उनका व्यू जानना चाहें तो उनका जो आरएसएस का जो एजेंडा रहा है, उन्होंने हमेशा आदिवासियों को वनवासी कहने में विश्वास किया है। तो हम लोग तो जो आदिवासियों को, जो आदिवासी जो आदिकाल से इस भारत भूमि पर रहने वाले, इस भारत भूमि के जो भूमिपुत्र क्या कहा जाए या इस भारत के मालिक कहा जाए, तो हम तो उस विचारधारा की तरफ ज़्यादा जाएंगे जो आदिवासियों को उनको मालिक बनाने की बात कर रही है। आदिवासियों को वनवासी बनाने वाली विचारधारा में नहीं जाना चाहिए।
तो कौन फिर? rahul gandhi?
rahul gandhi जी।
तो भूमिपुत्र जो हैं वो rahul gandhi कहते हैं कि आदिवासी भूमिपुत्र हैं और नरेंद्र मोदी नहीं कहते।
जी जी।
ओके, ये सिर्फ Madhya Pradesh के लिए है या फिर आप पूरे देश के लिए ये व्यू है?
देखिए अभी हम लोग तो Madhya Pradesh के भीतर हैं, Madhya Pradesh के युवाओं को लीडरशिप देने की बात कर रहे हैं हम लोग, लेकिन मेरी आवाज़ तो पूरे देश में जा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हम तो चाहते हैं कि ऐसी ऐसी विचारधारा, ऐसी राजनीतिक पार्टी जो इस देश के मूल निवासियों को, इस देश के आदिवासियों को उनका हक देना चाहती है, उनको जल जंगल ज़मीन पर उनका अधिकार देना चाहती है, उन्हें ये एक्सेप्ट करना चाहते करती है कि नहीं ये देश के मूल लोग हैं, इस देश के मूल निवासी है, इनको इनका अधिकार मिलना चाहिए, इस विचारधारा के साथ जाना चाहेंगे।
हम्म। ठीक है। डॉक्टर साहब, धन्यवाद, आप ANI के podcast में आए। आपको ऑल द बेस्ट Madhya Pradesh के election के लिए, और आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटी के लिए, उनकी बेहतरी के लिए। Wishing you the very best.
Thank you, thank you so much ANI team को।
Thank you for watching this episode, which came to you specially from the state of Madhya Pradesh. Do like or subscribe on whichever channel you have seen this or heard this. Namaste, Jai Hind. Click here to watch the previous episodes.